So hey guys, good morning, welcome. Process costing one shot revision, complete chapter इसी सेशन में हम लोग करेंगे, चाहे दो घंटे लगे चाहे ढाई घंटे लगे, लेकिन इसी सेशन में हम लोग सर पूरा का पूरा process costing खत्म करेंगे। So process costing which is one of the important chapters, दस नंबर का कभी भी उसमें से सवाल आ जाता है, पाँच या दस नंबर का आता ही रहता है। एंड टेक्निकली भी बहुत ब्यूटीफुल चैप्टर है, बहुत ही लॉजिकल है, थोड़ा मैथमेटिक्स भी इन्वॉल्व है इसके अंदर, valuation of W I P and process accounts banana and lot of things are there. We are going to discuss everything in today's session. So one shot revision series is the detailed revision of concepts and problems, hundred percent free series on YouTube, and you are watching CA Intermediate Pro YouTube channel. और आपको इसी चैनल पर जो है हर टॉपिक के वन शॉट रिविजन्स मिल जाएंगे आराम से, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलिए तो एक बार देख लेते हैं क्या हम लाइव आ चुके हैं, ऑडियो वीडियो सब प्रॉपर आ रहा है? Yes, so things are good, fine. I think we should start now. So this video is relevant for those people जो भी ca intermediate का अपकमिंग एग्जामिनेशन देने वाले हैं और जिन्होंने ca intermediate का एक बार क्लासेस कर लिया है। Maybe you are repeater, maybe you are first timer, but this is not the first time you are studying this chapter. This is for the purpose of revision. Okay, तभी तो हम लोग दो घंटे के अंदर एक चैप्टर पूरा कंप्लीट करेंगे। तो कंप्लीटली रिविजनरी पर्पस का ये वीडियो है और जो भी बच्चे अपकमिंग एग्जाम्स दे रहे हैं रिवीजन पर्पस के लिए इस वीडियो का बिल्कुल अच्छे तरीके से यूज कर सकते हैं। कम से कम समय में आपको ये चैप्टर पूरा रिवाइज करवा दूंगा, स्टडी मटेरियल के सारे क्वेश्चंस कवर करवा दूंगा। ओके सर, चलिए। So about me, my name is Pranav. I am a first attempt chartered accountant with five years of experience after CA. I am an educator by passion, by choice. दिल से रे, दिल से रे, दिल से रे। एंड सब्जेक्ट जो मैं आपको पढ़ाता हूँ, फाउंडेशन लेवल पर paper three maths stats L R, intermediate level पर paper three cost and management accounting. जो भी मैं यहाँ पर आपके लिए सेशंस लेने वाला हूँ, ये सारे सेशंस की लिंक जो है एक जगह पर आपको यहाँ मिल जाएगी। जो भी मैं नोट्स आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, चाहे वो थ्योरी के हों चाहे वो रिवीजन के हों, सब कुछ आपको इसी जगह पर मिल जाएगा। इस लिंक को एक्सेस करते ही आपको गूगल ड्राइव का फोल्डर मिलेगा, जहां पर एक शीट भी मिलेगी, जहां पर आपको पीडीएफ्स भी मिलेंगे to download. Yes, and CA Intermediate Pro YouTube channel पर back to back amazing content आता रहता है। All these Baahubali team educators are there for you. तो भाई बिल्कुल बिना आ, किसी रुकावट के फटाफट इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए to get more amazing content. एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है उन बच्चों के लिए जो नवंबर 2022 का ca intermediate एग्जामिनेशन दे रहे हैं और अब कम से कम समय में पूरा सिलेबस रिवाइज भी करना चाहते हैं और इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स पर फोकस करना चाहते हैं। तो ये है एक फास्ट ट्रैक बैच, रामबाण फास्ट ट्रैक बैच, जिसमें ग्रुप वन के अंदर Nitin sir accounts, Vikram sir tax, मैं costing और अमित सर लॉ लेने वाले हैं। और मैं बता दूं कि मेरा एजेंडा क्या रहेगा। मेरा एजेंडा इसके अंदर रहेगा हर चैप्टर के कॉन्सेप्चुअल रिवीजन करवाना और जो भी यूनिक क्वेश्चंस हैं, जो भी पेपर में आने वाले क्वेश्चंस हैं, उनको डिस्कस करना। सो मई 18 से लेकर मई 22 तक के सारे पीवाईक्यू और आरटीपीस का डिटेल डिस्कशन मैं इस बैच के अंदर करने वाला हूं। बिल्कुल भी मिस मत कीजिए। अभी तक अगर आपने Unacademy प्लस नहीं लिया है, बैच को ज्वाइन करने के लिए ले लीजिए। ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई तक अभी भी आपके लिए 20% डिस्काउंट वैलिड है। CA Pranav कोड लगाकर आप ज्वाइन कर सकते हैं Unacademy's intermediate Subscription. तो मैं हूं तैयार भैया सेशन को शुरू करने के लिए। उम्मीद करता हूं आप सभी लोग भी तैयार हैं। So yes, good morning Shiv Prabha. और भी लोग कहाँ हैं भाई जो लाइव दिख रहे हैं? गुड मॉर्निंग तो कर दो कम से कम भाई। तो मुझे पता है कि एग्जाम्स अब हमारे सिर पे हैं सर, नवंबर एग्जाम्स में समय नहीं लगेगा आने में। नवंबर भाई चार ही महीने बचे हैं, साढ़े तीन महीने, और फटाफट सब आगे बढ़ने लगेगा। सो, करते हैं बढ़िया तरीके से रिवीजन। बहुत प्रोडक्टिवली हम लोग ये सेशन को यूज़ करने वाले हैं, है ना। एक भी मिनट यहाँ से वहाँ की बात नहीं होगी, पूरा फोकस लगाना, कॉन्सेप्ट से लेके हर variety of questions, inter process profits, WIP का वैल्यूएशन, परसेंटेज डिफरेंट वाला या परसेंटेज सेम वाला, हर वेराइटी कवर हो जाएगी इस पर्टिकुलर सेशन में। तो चलिए विद फुल हाई जोश let's begin. Yes Akshat good morning, Hitakshi good morning, Ankush Kumar good morning, Udit Maru very good morning. So मैं हूं तैयार, उम्मीद करता हूं आप लोग भी हैं तैयार। चलिए शुरू करते हैं in the count of 3 2 1, let's start. Session की शुरुआत मैं करूंगा कुछ कॉन्सेप्चुअल बातों से। उसके पहले मैं आप लोगों को बस इस चैप्टर का वेटेज दिखा दूं। सो process costing मई 18 से लेके मई 22 तक अगर आप देखेंगे, कभी 10 कभी 5 कभी 10 कभी 5 कभी 10 कभी 5। सो 10 वाला ज़्यादा आया है, 5 वाला कम, साढ़े सात नंबर का एवरेज मानिए, लेकिन you should be mentally ready for a 10 marks question from this chapter, because questions ऐसे हैं तगड़े वाले जो 10 नंबर के लिए पूछे जा सकते हैं। ठीक है जी, चलिए अब process costing में खास बात क्या है और क्या क्या चीजें हमको करनी होती है सर। देखो यार, process costing का एक सिंपल ऑब्जेक्टिव होता है हर क्वेश्चन का, सिंपल ऑब्जेक्टिव, और वो ऑब्जेक्टिव ये है सर कि हमको बनाना है प्रोसेस अकाउंट। अब मेरे भाई प्रोसेस अकाउंट में क्या है, तुम्हारी जो डेबिट साइड होती है ना, वहां तो सारी कॉस्ट आ जाती है जिनको कि तुम एज इट इज ले सकते हो, उसके लिए तुमको कोई मेहनत करने की जरूरत ऐसा नहीं होती। लेकिन जो तुम्हारा क्रेडिट साइड होता है, इस क्रेडिट साइड में तुम आउटपुट की वैल्यूएशन करते हो। आउटपुट की वैल्यूएशन मतलब कि सर जब तुमने एक प्रोसेस वन अकाउंट से प्रोसेस टू अकाउंट्स में गुड्स भेजा होगा ना, तो उसको किस वैल्यू पर भेजेंगे। अब ये निकालना एक बड़ा चैलेंज होता है सर, ये डेटा इज वेरी इंपॉर्टेंट, ये कहां से लेके आओगे। दूसरा, कभी-कभी लॉसेस होते हैं, एबनॉर्मल लॉस होता है, तो उसकी वैल्यू क्या निकालनी है। उसके बाद तुम्हारे पास क्लोजिंग डब्ल्यूआईपी होता है, उसकी वैल्यू क्या लेनी है, इसको लेके भी थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ता है। So basically the ultimate objective is to create the complete process account, but उसके अंदर जो तुम्हारे क्रेडिट साइड के आइटम्स है ना, वहां के आइटम्स की वैल्यू निकालने के लिए कुछ वर्किंग्स करनी पड़ती हैं, और उन वर्किंग में सबसे इंपॉर्टेंट वर्किंग जो आपकी आती है वो वर्किंग है सर कॉस्ट पर यूनिट। तो किसी पर्टिकुलर प्रोसेस में एक पर्टिकुलर पीरियड में जितना भी कॉस्ट लगा है डिवाइडेड बाय जितनी भी यूनिट्स प्रोसेस होके निकली है, उसका रेशियो कॉस्ट पर यूनिट कहलाता है। अब उसमें भी मजे की बात क्या है सर, यहां तुम टोटल कॉस्ट तो लिख दोगे, वो भी नेट भी कर दोगे कि नॉर्मल लॉस माइनस करके नेट कॉस्ट लिख दोगे, लेकिन जब तुम डिवाइड करने जाते हो तो डिवाइड में तुमको चाहिए होता है नंबर ऑफ कंप्लीटेड यूनिट्स। लेकिन जरूरी तो नहीं है कि एक पर्टिकुलर पीरियड में जितनी यूनिट्स बनने बैठी थी सारी की सारी कंप्लीट हो गई। तो सर क्या ये जो नंबर ऑफ कंप्लीटेड यूनिट्स है ना, इसमें भी थोड़ा सा वेरिएशन आता है। मतलब कुछ यूनिट्स ऐसी होती हैं जो बन चुकी हैं, कुछ यूनिट्स ऐसी होती हैं जो अधूरी हैं बन रही हैं, कुछ ऐसी यूनिट्स हैं जो पहले बन चुकी थी आधी और इस बार आधी बनी है, कुछ ऐसी यूनिट्स होती हैं जो लॉस में चली जाती हैं। उन सभी का अरेंजमेंट करने के लिए हम स्टेटमेंट ऑफ इक्विवेलेंट WIP बनाते हैं। तो एक बेसिक ऑब्जेक्टिव बताता हूं तुमको, ऐसा नहीं है कि चैप्टर में बहुत सारी चीजें हैं, चैप्टर में चीज एक ही है प्रोसेस अकाउंट बनाना, लेकिन प्रोसेस अकाउंट बनाने की जो वर्किंग नोट्स है ना वो एक्सटेंड होती जाती हैं। सिंपल क्वेश्चन में डायरेक्टली दिया होगा, थोड़ा लेवल अप होगा तो ये वर्किंग नोट बनाना पड़ेगा, थोड़ा और लेवल अप होगा तो ये वाला वर्किंग नोट भी बनाना पड़ेगा। कुछ कुछ जगह पर तुमसे नॉर्मल लॉस का अकाउंट बनाने को बोलेगा। तो इस तरह की चीजें इस चैप्टर के अंदर पूछी जाती हैं। Normal loss account, abnormal loss account, ये सारी चीजें हम कवर करेंगे। तो आपको मैंने ना एक बेसिक ओवरव्यू दे दिया कि क्या हमको इस चैप्टर में करना है। अब एक एक करके चलते हैं, वन बाय वन हम लोग टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं। सो ये देखिए, process costing का यूज कहाँ होता है सर? तो process costing का यूज वहां पर होता है जहां कंटिन्यूटी होती है तुम्हारे प्रोसेसिंग में। मतलब एक प्रोसेस की गुड्स का जो आउटपुट है दूसरे प्रोसेस के लिए वो इनपुट बनेगा, दूसरे का आउटपुट तीसरे के लिए इनपुट बनेगा, और शायद अगर प्रोसेस थ्री आखिरी प्रोसेस है तो उसका आउटपुट तुम्हारा फिनिश गुड्स बनेगा। So output of one becomes input of the other. और हर प्रोसेस की सेपरेट कॉस्ट निकाली जाती है, हर प्रोसेस की जो आउटपुट है वो अगले प्रोसेस के इनपुट कॉस्ट में जुड़ जाता है, तो हमेशा क्यूमुलेटिव कॉस्ट जुड़ती जाती है और फाइनली जाके जो फिनिश गुड्स की कॉस्ट आएगी उसमें तीनों प्रोसेस की कॉस्ट इंक्लूड रहेगी। जैसे जैसे आगे बढ़ते जाओगे क्यूमुलेटिव होता जाएगा। अब अकाउंट का फॉर्मेट का बात करें तो प्रोसेस अकाउंट में आपको हमेशा एक चीज याद रखनी है जो स्पेशल है, जो दूसरी जगह आपको देखने नहीं मिलेगी, और वो है सर यूनिट कॉलम। अगर आप देखोगे तो यहाँ सिर्फ कॉस्ट का कॉलम नहीं बनाया जाता है, प्रोसेस अकाउंट बनाते समय आपको यूनिट का कॉलम भी बनाना है। अब यूनिट का कॉलम क्यों काम आता है सर? क्योंकि सर कितनी यूनिट प्रोसेस हुई है, कितनी आउटपुट निकली, कितनी क्लोजिंग में बच गई, कितनी नॉर्मल लॉस में चली गई, कितनी एबनॉर्मल लॉस में चली गई या एबनॉर्मल गेन में आ गई, इन सब का हिसाब किताब अगर हम अलग से करने जाएंगे तो अलग वर्किंग नोट बनाना पड़ेगा। बेटर ये होगा क्यों ना हम अकाउंट के अंदर ही यूनिट का एक कॉलम बना के उसको एडजस्ट कर दें। इनफैक्ट ये बताऊं आपको, प्रोसेस अकाउंट को कंप्लीट करने समय पहला फेज हमारा यूनिट वाला बैलेंस कराना होता है। मतलब पहले हम यूनिट कॉलम को कंप्लीट करते हैं, जब वो कंप्लीट हो जाता है ना, फिर कॉस्ट वाले कॉलम को कंप्लीट करते हैं। ठीक है, तो जैसे ये प्रोसेस वन अकाउंट में देखो, यहां पर मैंने सारी कॉस्ट डेबिट करी है। सर ये क्या है, टू बैलेंस। प्रोसेस वन में जो भी काम पिछले पीरियड में अधूरा था और इस पीरियड में उस पर काम होना बाकी है, ओपनिंग वर्क इन प्रोसेस। तो यहां तुमको ओपनिंग डब्ल्यूआईपी लिखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी एक प्रोसेस अकाउंट है, तो उसका ओपनिंग मतलब ओपनिंग डब्ल्यूआईपी ऑब्वियसली। फिर तुम इसका क्रेडिट साइड देखो कि प्रोसेस वन से तुम्हारा गुड्स प्रोसेस टू में गया, तो यहां तुम करोगे क्रेडिट और वहां आ जाएगा डेबिट। अब ये जो इस वाले प्रोसेस की कॉस्ट है ना ओवरऑल, जो यहां से ट्रांसफर हुई है, वो प्रोसेस टू के लिए इनपुट की तरह आएगी, उसके लिए एक मटेरियल की तरह है। लेकिन जरूरी तो नहीं है कि सिर्फ उतना ही मटेरियल लग रहा हो सर, कुछ एक्स्ट्रा मटेरियल या एडिशनल मटेरियल भी ऐड हो सकता है सेकंड प्रोसेस में, उसको भी जोड़ा और भी खर्चे जोड़े। फिर मान लो कि आखिरी प्रोसेस अकाउंट है, तो यहां से जो आउटपुट निकलेगा वो सीधे एफजी अकाउंट में चला जाएगा। होने को दो, तीन, चार, पांच एन नंबर ऑफ प्रोसेस हो सकती हैं। जनरली हमारे क्वेश्चन में दो या तीन प्रोसेस क्वेश्चंस के अंदर आती हैं, उससे ज्यादा नहीं आती। एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू से उतना काफी होता है। ठीक है, फिर एफजी अकाउंट में आप आओगे तो देखोगे एफजी में ये प्रोसेस जो आखिरी प्रोसेस है वहां से डेबिट हुआ और फिर यहाँ से सीओजीएस में चला गया। तो ये तो हम cost accounting system चैप्टर में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, डेबिट क्रेडिट। अब जैसे ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में कोई दम की बात नहीं है, आपको तीनों प्रोसेस में कितनी कितनी कॉस्ट लगी है वो बता दिया। उसके बाद आपको ये बता दिया कि there are some indirect expenses of eighty thousand जो कि on the basis of wages आपको बांटने हैं। अब अगर आप यहाँ पर मुझसे बोलोगे टोटल वेजेस कितना आ रहा है, तो मैं क्या करता हूँ भाई, ये वेजेस जो है मेरा लेबर वाला उसका टोटल कर देता हूँ eighty thousand, two lakh and sixty thousand, तो थ्री लाख फोर्टी थाउजेंड आ रहा है। तो थ्री लाख फोर्टी थाउजेंड की वेजेस है और एट्टी फाइव थाउजेंड का इनडायरेक्ट एक्सपेंस है, तो eighty five thousand, eighty five thousand divided by three lakh forty thousand. इससे मुझे ये पता चल जाएगा कि हर प्रोसेस में मुझे कितना ओवरहेड चार्ज करना है परसेंटेज वाइज। तो eighty five upon three forty into hundred, twenty five percent. तो इससे तुम अब इंडिविजुअल निकाल सकते हो कि भाई जब भी तुम प्रोसेस वन, प्रोसेस टू या प्रोसेस थ्री आप अकाउंट बनाओगे, तो जैसे ये एट्टी थाउजेंड दिया हुआ है, एट्टी थाउजेंड का ट्वेंटी फाइव परसेंट मतलब ट्वेंटी थाउजेंड यहाँ का ओवरहेड हो जाएगा, फिफ्टी थाउजेंड यहाँ का हो जाएगा, फिफ्टीन थाउजेंड यहाँ का हो जाएगा। ठीक है सर, ये सब हो गया। यहाँ पर आपको कोई भी ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉक नहीं दिया हुआ है। जब क्वेश्चन को आसान बनाना होता है ना तो वो ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉक नहीं देते, लेकिन मुझे नहीं लगता कि पेपर में कभी ऐसा सवाल आए जिसमें ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक ना हो, क्योंकि वही तो समझने वाली चीज है, वहीं पर तो थोड़ा ज्यादा दिमाग लगता है। ठीक है, अब जैसे प्रोसेस अकाउंट बन रहा है, ये देखो अब इन्होंने क्या किया है इस क्वेश्चन में, उनके पास यूनिट का डेटा एज सच चेंज नहीं हो रहा है। तुमने यहां पर दो सौ चालीस यूनिट्स डाली इनपुट में, और बस वही प्रोसेस होते जा रही हैं, बस वही प्रोसेस होते जा रही हैं। और यहाँ से जो निकली वो भी 240 है, देयर इज नो लॉस। तो ये बात कहने में तो ठीक लग रही है लेकिन प्रैक्टिकल नहीं है। तो एक्चुअली जो क्वेश्चंस आएंगे उसमें लॉसेज एटसेट्रा भी होते हैं, क्योंकि यहाँ लॉसेज नहीं है इसलिए उन्होंने यूनिट का कॉलम नहीं बनाया, सीधे पर यूनिट का कॉलम बना के कॉस्ट पर यूनिट निकाल दिए। लेकिन द पॉइंट इज, सबसे पहले इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस आप समझे कैसे निकाला मैंने, 25% ऑफ वेजेस, ये देखो अपॉर्शनमेंट, और बाकी उसमें कुछ खास नहीं था। अब आते हैं सर धीरे धीरे एक एक स्टेप आगे, normal loss, abnormal loss, abnormal gain, क्या होती है सारी चीजें, क्वेश्चन से समझो। ये देखो आपके पास दिया हुआ है कि आपने प्रोसेस वन और प्रोसेस टू से आपको गुड्स बनाना है, मटेरियल 40 का लगाया, वेजेस 30 की लगाई, ओवरहेड्स 27 का लगाया, और जितनी भी यूनिट्स आप इनपुट कर रहे हो 5% एंटिसिपेटेड है कि नॉर्मल लॉस में जाएगी। अब ये नॉर्मल लॉस क्या होता है सर? नॉर्मल लॉस मतलब ऐसा लॉस जो आपको पता है होना ही होना है, तो आप उसको लेके चिंता नहीं करते हो, उसको इनफैक्ट एडजस्ट कर देते हो। मतलब आप पहले से ही मान के चलते हो कि अगर आप 1000 यूनिट्स डाल रहे हो तो 950 यूनिट्स ही बन के निकलेंगी। मतलब तुम ये सोचो ही मत कि 1000 डाला तो 950 क्यों निकला, वो तो एक नॉर्मल प्रोसीजर है। तो मतलब तुम यही सोचो कि 950 बनाने के लिए ही तुमने मटेरियल डाला है, ठीक है। लेकिन अगर उसके बियॉन्ड कुछ लॉस हो जाए उसको एबनॉर्मल बोलते हैं। अब जैसे यहाँ दिया है 4750 यूनिट्स ऑफ आउटपुट निकला है और तुमने इनपुट किया था 5000 यूनिट्स का। अब मुझे बताइए अगर 5000 यूनिट्स इनपुट हुए हैं और 5000 में से 5% अगर नॉर्मल लॉस है तो 4750 का आउटपुट निकलना चाहिए, उतना ही निकला है, मतलब there is no abnormal loss. फिर भी सर 250 यूनिट्स का लॉस तो है ना, बिल्कुल है ना बेटा, उसको कैसे एडजस्ट करेंगे वो मैं सिखाऊंगा, टेंशन मत लो आप। अब देखो आपको बनाना है प्रोसेस वन अकाउंट, आपको निकालना है नॉर्मल लॉस की वैल्यू और आपको निकालना है unit transfer to process two account. दिया हुआ है कि स्क्रैप की कोई रियलाइजेबल वैल्यू नहीं है, तो जितनी यूनिट्स 250 यूनिट्स आपकी खराब निकल रही है ना, उनका कोई स्क्रैप वैल्यू नहीं है। अब देखो भाई डेबिट साइड में तो मैंने कॉस्ट को डेबिट कर दिया, मटेरियल वेजेस ओवरहेड सीधे 40, 30 और तुम्हारा 27,000, और यहां पर मैंने यूनिट्स का कॉलम बनाया है। हमेशा जब भी तुम इनपुट यूनिट्स को लिखते हो तो किसके सामने लिखते हो सर? मटेरियल के सामने लिखते हो, ठीक है। जब तुम क्रेडिट साइड में आओगे तो सबसे पहला स्टेप होना चाहिए कि तुम्हारी नॉर्मल लॉस यूनिट कितनी एक्सपेक्टेड है। मैंने बोला अगर 5000 यूनिट्स मेरी इनपुट है उसका 5%, तो 5000 इंटू फाइव परसेंट मतलब 250 यूनिट, सबसे पहले ये लिख देने का। अगर क्वेश्चन में स्क्रैप वैल्यू दिया हुआ है तो स्क्रैप वैल्यू को इस यूनिट से मल्टीप्लाई करना, वरना कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, जीरो। अब तुम्हारे पास जो भी बचेगा, जैसे 4750 यूनिट्स बची, तो बताओ उस 4750 यूनिट्स की कॉस्ट कितनी हो गई, 97,000। अब अगर मैं तुमसे कॉस्ट पर यूनिट पूछूं, कॉस्ट पर यूनिट, तो कॉस्ट पर यूनिट यहां पर आएगी 97,000 रुपीज में तुम्हारी 4750 यूनिट्स प्रोसेस हुई हैं, तो एक यूनिट की कॉस्ट हो गई 20.42। आपको पता है ये 20.42 नहीं होता, ये थोड़ा कम होता अगर ये ऐसी प्रोसेसिंग होती जहां कोई लॉस ही ना होता, क्योंकि अगर कोई लॉस ना होता तो 97,000 रुपीस में तुम्हारी 5,000 यूनिट्स प्रोसेस हो जाती, 19.4 ये आता। अब जो 250 यूनिट तुम्हारी प्रोसेस नहीं हुई है, 250 यूनिट्स, उन 250 यूनिट की कॉस्ट कितनी है? 250 इंटू 19.4 that is 4850। इसका तुमने क्या किया? क्या तुम इसको पीएनएल में डाल रहे हो? नहीं सर, ये नॉर्मल लॉस है। तो ये 4850 रुपीज ना, इस खर्चे को बाकी बची हुई यूनिट्स आपस में अपने आप में बांट लेंगी। तो कितनी यूनिट्स बच गई हैं बाकी? सर बाकी बच गई हैं हमारी 4750 यूनिट्स, तो वो इस खर्चे को आपस में बांट लेंगे। ये जो मैं कैलकुलेशन कर रहा हूं, ये कैलकुलेशन आपको करना नहीं है, पर ये समझाने के लिए है। अब आप देख सकते हो 19.4 की जगह 20.42 क्यों आ रहा है। 19.4 में 1.02 जोड़ के देखो, वाह सर ये तो बिल्कुल मैच कर रहा है 20.42, क्योंकि आपने मटेरियल कॉस्ट पढ़ते समय भी, लेबर कॉस्ट पढ़ते समय भी, इनफैक्ट costing का एक बेसिक कॉन्सेप्ट है कि अगर कोई लॉस नॉर्मल लॉस है ना, तो उसकी वजह से जो नुकसान हो रहा है वो गुड यूनिट्स आपस में अपने आप में बांट लेती हैं। तो 4840 रुपीज का जो नॉर्मल लॉस आ रहा था उसको तुम्हारी 4750 गुड यूनिट्स ने आपस में बांट लिया। इसलिए देखो क्या यहां पर कोई लॉस आया? नहीं। तो तुमने क्या बोल दिया? नॉर्मल लॉस है जीरो, जबकि जो नॉर्मल लॉस आया था ना वो आया तो था, लेकिन उसको इन्होंने अपने आप में बांट लिया, उन्होंने अपने पास रख लिया। That's the logic of normal loss. ठीक है सर? हाँ बिल्कुल, आशु आयुष इंटर प्रोसेस प्रॉफिट भी कवर होगा इस वाले सेशन में, बिल्कुल कवर होगा। अब देखिए थोड़ा सा एग्जाम्पल टू में आते हैं, थोड़ा सा वेरिएशन लाते हैं। सब कुछ सेम लिखा हुआ है, एवरीथिंग इज सेम, बस एक ही चीज एक्स्ट्रा आ गई, scrap value has realisable value of two rupees. Scrap value की रियलाइजेबल वैल्यू दो रुपए। तो जो तुम्हारा 250 यूनिट्स का नॉर्मल लॉस हो रहा था ना, अब तुम ये बोलोगे कि ये जो 250 यूनिट निकली है खराब वाली, ये 250 यूनिट का नुकसान तो गुड वाली यूनिट्स ने अपने आप में अब्जॉर्ब कर लिया है, लेकिन इन 250 यूनिट्स पर जो फायदा हो रहा है, 500 रुपए रिसीव हो रहे हैं ना, उसका क्या करें? तो मैं बोलूंगा उसका फायदा हम गुड यूनिट्स को दे देंगे। तो जो गुड यूनिट्स की कॉस्ट पहले 97,000 आ रही थी ना, उनको हमने बोल दिया कि अरे रुको रुको रुको, आपने मेरी इतनी मदद करी तो मेरी भी जवाबदारी बनती है कि मुझे जो फायदा हुआ है वो मैं आपको दे दूं। तो नॉर्मल लॉस ने बोला मेरी वजह से जो लॉस हुआ वो आपने एब्जॉर्ब किया है, तो मुझे जो पैसा मिला है स्क्रैप वैल्यू वो आप रख लीजिए, मतलब आप अब अपनी कॉस्ट को कम कर लीजिए। 96,500 रुपीज में कॉस्ट निकालिए, तो जो कॉस्ट पहले तुम्हारी 97,000 डिवाइडेड बाय 4750 थी, अब वो हो जाएगी 97,000 minus scrap value of normal loss divided by 4750, ये कॉस्ट पर और कम हो जाएगी। तो सर कभी भी अगर नॉर्मल लॉस की वजह से जो स्क्रैप निकला है उससे कोई भी रिकवरी होती है, रिकवरी कहलाई ना एक तरह की, कि तुम्हारा वेस्ट बिक गया तो 500 रुपए तुम्हें रिसीव हो गए, उसको तुम्हें उस कॉस्ट में से माइनस कर देना है। तो कभी भी कॉस्ट पर यूनिट निकालना होता है तो टोटल कॉस्ट में से नॉर्मल लॉस का स्क्रैप वैल्यू वाला पार्ट माइनस करके फिर कॉस्ट पर यूनिट निकाला जाता है। इसीलिए तो मैंने यहां पर नेट नेट वर्ड क्यों लिखा था कि जो भी तुम्हारी टोटल कॉस्ट आएगी उसमें से तुम नॉर्मल लॉस की स्क्रैप वैल्यू माइनस करोगे, उसके बाद आंसर निकालोगे। ओके ब्रो, चलिए नाउ एबनॉर्मल में क्या होता है सर? एबनॉर्मल का सिंपल सा फंडा है कि जैसे मान लीजिए आपने 5000 यूनिट्स डाली और उसमें से 250 यूनिट्स का लॉस होना चाहिए था, दिस वाज नॉर्मल लॉस, तो उस हिसाब से 4750 यूनिट्स बननी चाहिए, लेकिन बनी है 4550, तो फिर ये एक्स्ट्रा लॉस क्या है? जब तुम अकाउंट बनाने बैठे तो तुमने 5000 यहां डाला, 250 यहां डाला, 4550 यहां डाला। अब ये जो बैलेंसिंग फिगर बच गया 200 यूनिट्स का, ये क्या है सर? ये जो बैलेंसिंग फिगर बच गया है ना, it is a loss beyond your expectation, तो ये कहलाएगा एबनॉर्मल लॉस। अब जैसे कि मैंने आपको पॉलिसी बताई कि जो 250 यूनिट्स की वजह से लॉस है वो गुड यूनिट्स अपने आप में एब्जॉर्ब कर लेती है, तो बताइए मुझे ये जो एक्स्ट्रा 200 यूनिट्स का लॉस हुआ है, क्या उसका जो नुकसान है क्या वो भी ये गुड यूनिट्स अपने आप में एब्जॉर्ब कर लेंगी? The answer is no. उन यूनिट्स का जो लॉस है वो सीधे ट्रांसफर हो जाएगा आपका पीएनएल में। अब सवाल ये उठता है कि सर ये सब वैल्यू आपने निकाली कैसे? अब असली मजा आएगा कॉस्ट पर यूनिट वाले कैलकुलेशन का। अब तुम निकालोगे cost per unit like this कि cost per unit is equals to total cost minus normal loss का स्क्रैप वैल्यू और उसको डिवाइड कर दोगे तुम नेट यूनिट से। अब तुम बोलोगे नेट यूनिट्स मतलब, बताता हूं मैं। पहले टोटल कॉस्ट, टोटल कॉस्ट 97,000, जो 250 यूनिट तुम्हारी नॉर्मल लॉस कहलाती हैं उन पर स्क्रैप मिला होगा 500 रुपीस का, दो रुपए पर यूनिट। अब कितनी यूनिट बन के निकलनी चाहिए थी, अरे बन के निकली है नहीं, कितनी यूनिट बन के निकलनी चाहिए थी सर? 4750। अच्छा, मतलब मेरा कॉस्ट पर यूनिट अभी भी वही आएगा क्या sir? Not 20.42, it will be 96,500 divided by 4750 which is 20.3157, 21.3157। तो जो पिछले क्वेश्चन में आ रहा था उतना ही आ रहा अभी भी, 20.3157। Now the point is, ये दोनों की वैल्यू आपने कैसे निकाली? तो अब हम ये बोलेंगे सर कि जितनी यूनिट्स हमारी एक्चुअली प्रोड्यूस हो गई हैं 4550 यूनिट्स, उसको आप इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, उसको इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए इंटू 4550, ये आ गया सर 92436.79, मतलब 92437। और जो तुम्हारा एबनॉर्मल लॉस का 200 यूनिट है उसकी वैल्यू भी इसी कॉस्ट पर यूनिट को मल्टीप्लाई करके आएगी, तो 20.3157 इंटू 200 आ गया 4063, और ये तुमको पीएनएल में डाल देना है। ये पूरा फिगर पीएनएल में नहीं जाएगा, उसमें भी कुछ कैच है जो मैं आगे वाले क्वेश्चंस में तुमको समझाऊंगा क्या कैच है। लेकिन अभी इस क्वेश्चन में समझना क्या था, समझना ये था कि जैसे नॉर्मल लॉस के नॉर्मल लॉस की वैल्यू को गुड यूनिट्स आपस में अब्जॉर्ब कर लेती है, एबनॉर्मल लॉस की वैल्यू को नहीं करती। एबनॉर्मल लॉस जो आया उसको अलग ही लिख दिया तुमने, तुमने अभी भी देखो 96,500 नहीं लिखा, इन दोनों का टोटल 96,500 आएगा, लेकिन तुमने क्या बोला कि नहीं जितनी यूनिट्स मेरी बेकार हो गई 200 उनकी कॉस्ट अलग लिखो, जो मेरी 4550 एक्चुअली प्रोड्यूस उनकी कॉस्ट अलग लिखो। तो जो 4750 की कॉस्ट तुम्हारी 96,500 आती है, अब तुमने उनके दो दो भाग बना दिए, तुमने बोला 4550 वाले की वैल्यू अलग लिखो, 200 वाले की वैल्यू अलग लिखो। अब तुम सिंपली बताओ ना, 96,500 डिवाइडेड बाय 4750 के दो टुकड़े कर दोगे, यही दो वैल्यू आएंगी, उसमें से ये जो 4063 है ये तुम्हारा पीएनएल की तरफ चला जाएगा, और सिर्फ ये क्योंकि इतना ही यूनिट्स प्रोड्यूस हुआ है, इसको तुम इसकी जो वैल्यू आ रही होगी उसको तुम ट्रांसफर में डालोगे। इसका लॉजिक क्या है? इसका लॉजिक बड़ा सिंपल है। मुझे बताओ, प्रोसेस वन में अगर कोई गलती हो गई मान लो प्रोसेसिंग करते समय, उस गलती की वजह से 200 यूनिट्स का एक्स्ट्रा लॉस आया है, तो अगर तुम अपनी हायर वाली कॉस्ट प्रोसेस टू को ट्रांसफर करोगे ना, तो प्रोसेस टू का मैनेजर कहेगा पिछली बार तो 20.1357 था, 3157, इस बार कॉस्ट कैसे बढ़ गई? तो तुम बोलोगे अरे वो हम लोगों से मिस्टेक हो गई। नहीं, तुम्हारी मिस्टेक की सजा हम क्यों भुगते हैं, तुम्हारी मिस्टेक की सजा हम क्यों भुगते हैं? तो उस मिस्टेक की वजह से जितना एक्स्ट्रा कॉस्ट आ रहा है वो ट्रांसफर वैल्यू में इंक्लूड मत करो, उसको बाहर निकाल दो, उसको बाहर निकाल दो। आई होप ये लॉजिक क्लियर है आपको। Next, abnormal gain in process. जैसे एबनॉर्मल लॉस होता है ना, वैसे एबनॉर्मल गेन भी होता है। अब एबनॉर्मल गेन में क्या होता है, मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। एबनॉर्मल गेन का मतलब जितनी तुम्हें एक्सपेक्टेशन थी ना उससे ज्यादा यूनिट बन के निकल गई। तुमने 5000 यूनिट्स का इनपुट डाला क्योंकि तुमको पता था कि तुम्हारा नॉर्मल लॉस 250 यूनिट्स का होगा, तो तुम्हारी उम्मीद थी कि 4750 यूनिट्स बन के निकलेंगी, लेकिन यहां तो 4850 बन के निकल गई, मतलब एक्स्ट्रा 100 निकल गई।
तो क्या मैं ऐसा कर दूं कि मेरा नॉर्मल लॉस अब 250 नहीं 150 हो गया? गलत। नॉर्मल लॉस को कोई छेड़ नहीं सकता, चाहे एक्चुअल लॉस जो भी आ रहा हो, नॉर्मल लॉस को कोई भी छेड़ेगा नहीं। तो देखो, even if the loss was only 150 units, तो भी तुम लिख रहे हो नॉर्मल लॉस 250, और जितनी एक्स्ट्रा यूनिट बन गई है ना उसको साइड में एज अ गेन लिख रहे हो तुम। सर इस तरफ क्यों लिख रहे हो? अरे भाई लॉस इस तरफ आएगा तो गेन इस तरफ आएगा ना। तो 250 यूनिट का नॉर्मल लॉस, 4850 की एक्चुअल आउटपुट, तो ये हो गया 5100, तो बैलेंसिंग फिगर आ गया 100 यहाँ। तो हमेशा कोई भी एबनॉर्मल चीजों का इफेक्ट हम हमारी कॉस्ट पर यूनिट में नहीं आने देते, चाहे वो एबनॉर्मल हमारा नुकसान हो, चाहे वो एबनॉर्मल हमारा फायदा हो। पिछले क्वेश्चन में एबनॉर्मल लॉस था तो उसकी वजह से हमने कॉस्ट पर यूनिट को बढ़ने नहीं दिया। इस बार एबनॉर्मल गेन है तो उसकी वजह से हमने कॉस्ट पर यूनिट को घटने नहीं दिया। मतलब कोई भी एबनॉर्मल चीजों का इफेक्ट हमको नहीं होने देना है, इफेक्ट प्रूफ रहना है आपको, ठीक है। तो उसके लिए आप एबनॉर्मल गेन अलग से लिखोगे। अब सिंपल वही होगा, फिर से वही सेम तरीके से कॉस्ट पर यूनिट निकलेगी और वही तुम्हारा वैल्यू आएगा 20.3157। और अब तुम चाहो तो मल्टीप्लाई करके देख सकते हो, 20.3157 को 4850 से मल्टीप्लाई करो, देखो कितना आता है, आ रहा है 98531, ये देखो। और वही जो तुम्हारा एबनॉर्मल गेन है, तो गेन की वजह से जो 100 यूनिट्स आई हैं उसकी भी वैल्यू उसी से निकालोगे इंटू 20.3157, तो ये आ गया 20.32। ये चला जाएगा तुम्हारा पीएनएल में as a gain, credit side PNL. समझे आप मेरी बात को? ठीक है, चलो गुड। अब मैं आपको एक ऐसा क्वेश्चन करवाऊंगा जिसमें normal loss account, abnormal loss account, abnormal gain account, ये सब चीजें बनानी पड़ती हैं, ठीक है। This is not this question, इसके बाद वाला क्वेश्चन है, तो उसके पहले इस क्वेश्चन को ऊपर ऊपर से देख लेते हैं। सिंपल है सर, प्रोसेस वन में आपने 9750 यूनिट्स डाली, 2% का नॉर्मल लॉस है। उसके बाद आपका आउटपुट दिया हुआ है कहीं पर, अच्छा आउटपुट दिया हुआ है ये तो सॉरी, तो इसका बस हम यूनिट वाला चार्ट बना लेते हैं just to understand unit chart. तो देखो भाई, सबसे पहले तुमने इनपुट कितनी यूनिट्स का किया, ओवरऑल इनपुट दिया हुआ है, ओवरऑल इनपुट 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 ये रहा, 10,000 यूनिट्स हैव बीन इशूड। तो तुमने 10,000 यूनिट्स डाली प्रोसेस वन में और बाहर निकली है 9750 यूनिट्स। अब ये गई सेकेंड प्रोसेस में, तो सेकेंड प्रोसेस में से आउटपुट निकला है 9400 यूनिट्स का। फिर ये 9400 थर्ड प्रोसेस में गई तो थर्ड प्रोसेस में निकला है 8000 यूनिट्स का आउटपुट। अब यहां पर एक चीज आपको समझनी बहुत ध्यान से, और वो ये है, कि अगर टेन थाउजेंड यूनिट्स डाली थी और नॉर्मल लॉस दो, दो परसेंट का था तो ten thousand minus two percent ninety eight hundred units निकलनी चाहिए, लेकिन यहाँ तो नाइन सेवन फाइव जीरो, मतलब यहाँ पर तुम्हारे पास एबनॉर्मल लॉस है कितनी यूनिट्स का, फिफ्टी यूनिट्स का, पचास यूनिट यहाँ पर तुम्हारी कम बनी है। अब जब तुमने सेकंड वाली प्रोसेस में नाइन सेवन फाइव जीरो डाला, नाइन सेवन फाइव जीरो में से फाइव परसेंट हटा दूं तो nine two six two point five आना चाहिए, लेकिन नाइन्टी फोर हंड्रेड बना है, मतलब यहां पर तुम्हारा एबनॉर्मल गेन है। तो नाइन सेवन फाइव जीरो में पांच परसेंट हटा दूं तो बचता है nine two six two point five. वो निकलना चाहिए लेकिन ज्यादा निकल रहा है, कोई बात नहीं, एबनॉर्मल गेन है। फिर नाइन्टी फोर हंड्रेड को तुमने डाला, टेन परसेंट नॉर्मल लॉस हटाया तो एट फोर सिक्स जीरो आना चाहिए, लेकिन यहाँ तो एट थाउजेंड आ रहा है, मतलब फोर हंड्रेड सिक्सटी का अगेन लॉस, एबनॉर्मल लॉस। तो ये एबनॉर्मल लॉस और गेन कैसे निकल रहा है, मुझे लगता है आपको अब ये बात तो समझ में आ गई आराम से। एबनॉर्मल लॉस, एबनॉर्मल गेन, ये सब कैसे निकल रहा है ये आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। No stock of material at the end like this, calculate the cost of finish goods. तीनों प्रोसेस अकाउंट हम बना सकते हैं और कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। अब ये वाला जो क्वेश्चन है, इस वाले क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, इस वाले क्वेश्चन में दिया है सर तुम्हारे पास दो process, process one process two. RST limited process कर रहे हैं प्रोडक्ट जेड को दो डिस्टिंक्ट प्रोसेस से, प्रोसेस वन प्रोसेस टू से। प्रोसेस कंप्लीट होने पर वो फिनिश्ड स्टॉक में चला जाता है, वेरी गुड। तुमको प्रोसेस वन अकाउंट भी बनाना है, प्रोसेस टू अकाउंट भी बनाना है, फिनिश्ड स्टॉक अकाउंट भी बनाना है। तुमने पहले सेवेंटी फाइव हंड्रेड यूनिट्स इनपुट करी, उसमें से इतनी यूनिट्स निकली, इतना नॉर्मल लॉस था। फिर ये यूनिट वहां गई, उसमें से इतनी निकली, इतना लॉस था, इतना रुपए का वेजेस लगा है, इतने रुपए का एक्सपेंसेस लगा है, इतने रुपए का ओवरहेड लगा है। जो तुम्हारी स्क्रैप निकल रही है उसकी स्क्रैप वैल्यू भी दोनों में अलग अलग दी हुई है। छह हजार unit of finish goods were sold at a fifteen percent profit. Assume that there was no opening and closing W I P. तो बताइए कि आपका ये अकाउंट्स कैसे बनेगा। अब दिस इज द क्वेश्चन जो एक्चुअली हमको पूरा का पूरा एक ओवरऑल व्यू देगा फर्स्ट लेवल ऑफ क्वेश्चंस का। फर्स्ट लेवल मतलब जिसमें आपके ओपनिंग और क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी अभी जीरो है, उसका ये सबसे बेस्ट क्वेश्चन है। तो यहां से कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी पूरी आ जाएगी। एक बार ये क्लैरिटी आ जाए फिर हम लोग इक्विवेलेंट डब्ल्यू आई पी एटसेट्रा वाली चीजों में जाएंगे, ठीक है। तो चलो इसको हम लोग लिख कर करेंगे, आप लोग भी नोटबुक निकालिए, साथ मेरे करिएगा, मजा आएगा ब्रो। लो भाई स्टार्ट करते हैं। तो कौन सा क्वेश्चन हम लोग शुरू करने वाले हैं? हम लोग करने वाले इलस्ट्रेशन थ्री। इलस्ट्रेशन थ्री। अब इस इलस्ट्रेशन थ्री में मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले मैं बनाता हूं आप लोगों के सामने कौन सा अकाउंट, प्रोसेस वन अकाउंट।
एक काम करें, एक ही पेज में दोनों प्रोसेस अकाउंट बन तो जाएंगे, तो एक ही पेज में बना देते हैं ताकि कंपैरिजन करना आसान रहेगा। प्रोसेस वन अकाउंट, ये फॉर्मेट बना देता हूं मैं, ये हो जाएगा कॉस्ट का कॉलम, ये हो जाएगा यूनिट का कॉलम, कॉस्ट का कॉलम, और ये हो गया यूनिट का कॉलम। ठीक है, तो यहाँ पर unit cost particulars unit cost. ठीक है, अब देखिएगा ध्यान से, क्योंकि ओपनिंग और क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी तो कुछ है नहीं, तो वो तो जीरो हो जाएगा। सबसे पहले लिखता हूँ टू मटेरियल। यहाँ मैंने टू मटेरियल लिखा, मटेरियल कितने रुपए का लगा है पहले ये चेक कर लेते हैं सर। तो मटेरियल लगा है seventy five hundred units into sixty rupees, तो seventy five hundred input units हो गई, और उस सेवेंटी फाइव हंड्रेड में अगर मैं सिक्सटी मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो I will get how much, four lakh fifty thousand. उसके बाद बाकी खर्चे तो तुम्हारे पास डायरेक्टली दिए होंगे, जैसे कि वेजेस दिया है one three five seven fifty. उसके बाद तुमको डायरेक्ट वेजेस के बाद डायरेक्ट एक्सपेंसेस दिए हैं sixty percent of direct wages into sixty percent, मतलब एट वन फोर फाइव जीरो। उसके बाद आपको twenty percent of direct wages दिया है ओवरहेड, तो इसका ट्वेंटी परसेंट किया तो आ रहा है twenty seven thousand one fifty. और उसके बाद आपके पास दिया है रियलाइजेबल वैल्यू ऑफ स्क्रैप, उसका आगे यूज़ करेंगे तो ये हो गया वेजेस एक्सपेंस और ये हो गया मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड। यहाँ पर मैं करता हूँ बाय नॉर्मल लॉस। मेरे पास सेवेंटी फाइव हंड्रेड यूनिट्स इनपुट हुई है और मुझे बोला गया कि पाँच परसेंट लॉस होना चाहिए, इतना लॉस सही है, चलेगा। और जितने रुपए में लॉस यूनिट्स बिकती हैं स्क्रैप वैल्यू को उसके सामने लिख देते हैं इंटू ट्वेल्व पॉइंट फाइव, तो ये आ गया four six double eight, four six eight seven point five आ रहा है, फोर सिक्स डबल एट लिख दिया मैंने। फिर आते हैं सर हम लोग यहाँ पर बाय प्रोसेस टू, कि भाई आपने अगली प्रोसेस में कितनी यूनिट ट्रांसफर करी है, तो वो दिया सेवन जीरो फाइव जीरो। उसकी कॉस्ट क्या लेना है वो हमको देखना पड़ेगा। फिर आता है by process, sorry by abnormal loss या गेन अगर कुछ है तो। तो सर देखो सेवेंटी फाइव हंड्रेड यूनिट्स मैंने इनपुट करी है, इतनी यूनिट्स तो चली गई, तो फिर जो बच गई वो क्या है, एबनॉर्मल लॉस।
75 यूनिट्स का। तो 75 यूनिट्स हो गई आपकी एबनॉर्मल लॉस। अब आप लोगों को ये दोनों की वैल्यू निकालना है तो अकाउंट को क्लोज कर पाओगे। अब ये दोनों की वैल्यू निकालने के लिए let's find out the cost per unit. अब कॉस्ट पर यूनिट कैसे निकालेंगे सर? देखो कॉस्ट पर यूनिट निकालने के लिए पहले तुमको लेना है टोटल कॉस्ट 450, 135, 750, 81450, 27150। तो टोटल कॉस्ट आ रही है 694 350 minus scrap value of normal loss which is 4688। इसको अलग से लिख देता हूँ दूसरी जगह पर, 694 350 total cost minus scrap value of normal loss which is 4688 whole divided by कितनी यूनिट्स प्रोड्यूस होनी चाहिए थी, 7500 माइनस 5% का नॉर्मल लॉस 7125, ये कहलानी चाहिए थी कॉस्ट पर यूनिट। तो 96.795 पर यूनिट। अब ये जो कॉस्ट पर यूनिट आ रही है इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे इन दोनों में। मैं बोलूँगा जो मेरा गुड्स ट्रांसफर हुआ है उसकी कॉस्ट ये है 96.779 दिया, 96.8 भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो 7050 इंटू 96.8, 682440, 682440, और वही सेम रेट यूज करोगे एबनॉर्मल लॉस को वैल्यू करने में भी। तो 75 into 96.8 which is 7260। अब आप देखोगे तो आपका अकाउंट बैलेंस टैली कर चुका होगा। ये भी 694 350 आना चाहिए। यस, 694 388 आ रहा है। 4688, 682, 440, 7260 which is coming to 694 388 और ये आ रहा है 694 350। मतलब राउंडिंग ऑफ हमने ज़्यादा कर दिया, तो ये राउंडिंग ऑफ की वजह से आता है एरर। मतलब अगर आप इसको 96.8 ना करके एक्चुअली में 96.795 करते तो शायद अंतर कम हो जाता। तो वैसे लिख देते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वरना फिर हमारा मैच नहीं करता ना टोटल। तो 7050 इंटू 96.7946, 682402, 682402, 682402। और वही अगर यहाँ करूँ तो 75 इंटू 96.7946, चार डेसिमल प्लेस तक, six zero. अब चेक करें, four six eight eight plus six eighty two four zero two plus seven two six zero, ये आ रहा है सिक्स नाइन्टी फोर थ्री फिफ्टी, और ये भी तुम्हारा आ रहा है सिक्स नाइन्टी फोर थ्री फिफ्टी। तो जनरली चार डेसिमल प्लेसेस तक लेने के पीछे लॉजिक यही रहता है कि आपका राउंडिंग ऑफ की वजह से थोड़ा बहुत बीस पचास रुपए का गैप ना आ जाए, मैच करता रहे पूरा। ये हुआ प्रोसेस वन अकाउंट, ठीक है। अब हम लोग चलेंगे प्रोसेस टू अकाउंट में। ये आ गया प्रोसेस टू अकाउंट। अब प्रोसेस टू अकाउंट में इनपुट के नाम पे क्या आएगा? तो प्रोसेस टू अकाउंट में इनपुट के नाम पे वही आएगा जो प्रोसेस वन ने ट्रांसफर किया। तो सबसे पहले यहाँ लिख देता हूँ मैं टू प्रोसेस वन, प्रोसेस वन से जो चीज़ आई मेरे पास, प्रोसेस वन से जो चीज़ आई उसकी नंबर ऑफ यूनिट से सेवन जीरो फाइव जीरो। ये यूनिट का कॉलम भी हमको यहाँ बनाना था, यहाँ भी यूनिट का कॉलम बनाना था, ये ठीक है। तो सेवन जीरो फाइव जीरो और उसकी वैल्यू है six eighty two four zero two. अब अगर कोई एडिशनल मटेरियल हमारा लगा है तो वो लगा लेते हैं। तो एडिशनल मटेरियल तो कुछ भी नहीं दिया हुआ है, सीधे लगी है वेजेस ऑफ one twenty nine two fifty, one twenty nine two fifty की वेजेस लगा देता हूँ। जरूरी नहीं होता कि सेकंड प्रोसेस में जाके और एक्स्ट्रा मटेरियल लगे, जो मटेरियल है उसी को आगे यूज कर लिया, ठीक है। सिक्सटी फाइव परसेंट फिफ्टीन परसेंट, उसी का सिक्सटी फाइव इसी का फिफ्टीन, है ना। तो डायरेक्ट वेजेस का ही हम लोगों ने सिक्सटी फाइव और फिफ्टीन परसेंट ले लिया, डायरेक्ट एक्सपेंसेस और overheads, direct expenses to manufacturing overhead, ये हो गया। इसके बाद रियलाइजेबल वैल्यू स्क्रैप दिए थर्टी सेवन पॉइंट फाइव। तो सबसे पहले लिखता हूँ यहाँ बाय नॉर्मल लॉस। तो नॉर्मल लॉस कितने प्रतिशत है सर? नॉर्मल लॉस है हमारे पास, हमारे पास टेन परसेंट। तो सेवन जीरो फाइव जीरो का टेन परसेंट मतलब सेवन हंड्रेड एंड फाइव यूनिट्स, और ये सेवन हंड्रेड एंड फाइव यूनिट्स हमारी सेल हो रही हैं थर्टी सेवन पॉइंट फाइव रुपीज़ में। तो it is two six four three eight, two six four three eight, ठीक है सर। अब यहाँ पर मैं करूँगा बाय प्रोसेस टू नहीं, by F G account. Final output कितना निकला सेकंड प्रोसेस से? सेकंड प्रोसेस से आउटपुट निकला सिक्स फाइव टू फाइव यूनिट्स।
Six five two five. तो मैच कर लेते हैं भाई एक बार, क्या कोई एबनॉर्मल लॉस या गेन हो रहा है क्या। तो six five two five plus seven zero five, seven two three zero आ रहा है, तो यहाँ तो एबनॉर्मल गेन हो रहा है सर। टू एबनॉर्मल गेन कितना, क्योंकि इसका टोटल है सेवन टू थ्री जीरो, तो सेवन टू थ्री जीरो में से अगर मैं सेवन जीरो फाइव जीरो माइनस कर दूं, मतलब हंड्रेड एंड एटी यूनिट्स का एबनॉर्मल गेन है। अब चाहे तुम्हारी ये वाली वैल्यू ये वाली वैल्यू है, दोनों को निकालने का तरीका वही रहेगा, कॉस्ट पर यूनिट से मल्टीप्लाई करके। तो पहले कॉस्ट पर यूनिट निकालते हैं, तो कॉस्ट पर यूनिट हो जाएगा हमारा, what is total cost? Total cost is six eighty two four zero two one twenty nine two fifty eight four zero one three one nine three eight seven, which is nine one five zero five two, minus scrap value of normal loss two six four three eight divided by seven zero five zero units तो तुम्हारी इनपुट है, माइनस सेवन जीरो फाइव तुम्हारा नॉर्मल लॉस है, ट्रिपल एट सिक्स वन फोर। तो ये आ रहा है one forty point zero four nine, चार डेसिमल प्लेस तक zero four nine five per unit. इसी को मल्टीप्लाई कर देंगे अब हम इंटू सिक्स फाइव टू फाइव में, तो nine one three eight two three, nine one three eight two three, और यहाँ पर हो जाएगा one eighty into one forty point zero four nine five, two five two zero eight. हाँ तो ये हो जाएगा two five two zero nine, two five two zero nine. ठीक है, अब हम लोग इन दोनों को टोटल कर देते हैं, तो ये हो जाएगा nine one five zero five two plus two five two zero nine which is nine four zero two six one, और यहाँ हो जाएगा two six four three eight plus nine one three eight two three which is nine four zero two six one again. ये हो गया हमारा कंप्लीट। अब ना प्रोसेस वन अकाउंट डन तुम्हारा, प्रोसेस टू अकाउंट डन, अब तुम्हारा बनेगा finished goods account. Finished goods account में क्या सबसे पहले वही आएगा तुम्हारा जो तुमने वहां से ट्रांसफर किया है। तो फिनिश्ड गुड्स अकाउंट में आएगा टू प्रोसेस टू, तो प्रोसेस टू से हमने ट्रांसफर किया सिक्स फाइव टू फाइव यूनिट्स और उसकी कॉस्ट है nine one three eight two three.
अब फिनिश गुड्स के बारे में कुछ कहानी दी हुई है तुमको। बोल रहा है कि 6000 units of finish goods will be sold at 15% on profit on cost. तो इसमें से इतनी यूनिट्स तुम्हारी सोल्ड हो जाएंगी 6000। तो 6000 अगर सोल्ड हो गई तो उसकी कॉस्ट कितनी है 6000 यूनिट्स की, तो 913823 divided by 6525 into six six thousand, मतलब 840297। सर आपने प्रॉफिट क्यों नहीं जोड़ा? अरे ये सेल्स थोड़ी है, ये कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड है। और बाय बैलेंस, तो 525 यूनिट्स का बैलेंस बच गया जिसकी कॉस्ट है 73526। ठीक है, ये तुम्हारा एफजी अकाउंट भी पूरा है। अब हमको इनकम स्टेटमेंट भी बनाना है, लेकिन उसके पहले मैं दो इंपॉर्टेंट चीजें अब आपको कॉन्सेप्चुअली सिखाने वाला हूं, और वो है नॉर्मल लॉस अकाउंट और एबनॉर्मल लॉस अकाउंट। पहले नॉर्मल लॉस अकाउंट देखो भाई, नॉर्मल लॉस अकाउंट क्या होता है। सो नॉर्मल लॉस अकाउंट सबसे पहले यहां पर हमने किया था process account credit, normal loss debit. तो normal loss account debit to process one, कितनी यूनिट्स थी? 375 यूनिट्स और 4688 वैल्यू। ठीक है, नो प्रॉब्लम। और उसके बाद एक बार और तुम्हारी एंट्री हुई होगी सेकंड वाली प्रोसेस में, प्रोसेस टू में 705 यूनिट्स था और 26438 का उसका वैल्यू था। यहां से कर देता हूं अब मैं बाय, उसको छोड़ देता हूं, बताता हूं क्या बाय। एक और सिंगल एंट्री कर लेते हैं एबनॉर्मल गेन और एबनॉर्मल लॉस की, एक साथ सबको समझाऊंगा फिर। Abnormal loss account, abnormal loss account क्या हुई entry? Process account credit, abnormal loss account debit, 75 unit 7260 to process one, 75 unit 7260। और वही फिर अगर एबनॉर्मल गेन की बात करूं मैं, तो एबनॉर्मल गेन में तुम्हारे पास यहां पर आएगा बाय प्रोसेस टू, सेकंड प्रोसेस में गेन हुआ था ना, कितने का हुआ था? 180 25209, 180 यूनिट्स और 25209 की वैल्यू। अब सुनिएगा मेरी बात ध्यान से। सबसे पहले प्रोसेस वन में आता हूं। प्रोसेस वन में तुम्हारे पास टोटल लॉस कितना हुआ था? टोटल लॉस सर 7500 यूनिट्स बनी थी और 7050 यूनिट्स आउटपुट में निकली थी, मतलब इतनी इनपुट इतना आउटपुट, मतलब टोटल लॉस हुआ था 375 और 75। टोटल करूं तो कितना कहला गया? 375 प्लस 75, सर साढ़े चार सौ यूनिट्स का लॉस हुआ था, 450 यूनिट, 75, 75 और 375, साढ़े चार सौ यूनिट का लॉस हुआ था।
साढ़े चार सौ में से तुमने क्लासीफाई किया था 375 को नॉर्मल और 75 को एबनॉर्मल। अब साढ़े चार सौ यूनिट जब तुम बेचने जाओगे किसको, स्क्रैप वेंडर को, तुम्हारे स्क्रैप वेंडर को जो साढ़े बारह रुपए तुमको देता है। अब एक बात समझना यार, ये नॉर्मल और एबनॉर्मल जो वाली बात है ना, ये तो सिर्फ क्लैरिकल बात है ना, लिखते हैं। क्या सच में जो तुम्हारे पास स्क्रैप रखा होगा उसमें थोड़ी लिखा होगा कि कौन सा नॉर्मल है कौन सा एबनॉर्मल है? वो तो स्क्रैप वेंडर आता होगा और तुम स्क्रैप वेंडर को सीधे साढ़े चार सौ यूनिट दे देते होगे और स्क्रैप वेंडर तुम्हारे खाते में साढ़े चार सौ इंटू साढ़े बारह पॉइंट पांच रुपए से यूपीआई कर देता होगा। ये लो रिसीव हो गया फाइव सिक्स टू फाइव रुपीज। अब इसी की जर्नल एंट्री दिखाता हूं मैं तुमको। तो हमारे बैंक अकाउंट में या सीएलसी अकाउंट में फाइव सिक्स टू फाइव डेबिट करेंगे, टू टू पहले डालूंगा नॉर्मल लॉस अकाउंट में। तो मैंने बोला भाई 375 यूनिट नॉर्मल लॉस है, 375 यूनिट पे साढ़े बारह रुपए से कितना कहलाया, four six double eight credit. उसके बाद जो भी रिमेनिंग बचा ना वो एबनॉर्मल लॉस में चला जाएगा। कितना रिमेनिंग बचा, five six two five minus four six eight eight which is nine thirty seven rupees. अब इनकी वहां पर जाके हम जर्नल एंट्री का पोस्टिंग कर देते हैं। तो नॉर्मल लॉस अकाउंट में हो जाएगा बाय बैंक या सीएलसी फोर सिक्स एट एट, और जो रिमेनिंग पैसा बच गया नाइन थर्टी सेवन वो यहां आके डेबिट होगा by bank, how much, nine thirty seven. ओ तो तुम्हें ये लग रहा था कि तुम्हारा एबनॉर्मल लॉस seven thousand two hundred sixty rupees का हुआ है, लेकिन एबनॉर्मल लॉस बोलेगा ठीक है मैंने इतने रुपए का नुकसान किया है, लेकिन मुझे बेच के जो पैसा मिला है वो भी तो एक तरह की रिकवरी है ना। ये रिकवरी मैं प्रोसेस अकाउंट को नहीं दूंगा, क्यों? क्योंकि प्रोसेस अकाउंट ने मेरा खर्चा अपने आप में एब्जॉर्ब किया ही नहीं। तो अब मैं क्या करूंगा, पीएनएल में सीधे ये वाला अमाउंट डालने की बजाय नेट करके डालूंगा, नेट। तो पीएनएल अकाउंट में नेट कितना जाएगा चेक करो, पीएनएल अकाउंट में नेट जाएगा seven two six zero minus nine thirty seven which is six three two three. इतना नेट फिगर पीएनएल में ट्रांसफर होगा तुम्हारा। तो हमें ऐसा लगा करता था कि जितना एबनॉर्मल लॉस दिख रहा है उतना पूरा पीएनएल में जाएगा। जी नहीं, जितनी एबनॉर्मल लॉस यूनिट्स बिकी है सेवेंटी फाइव, उन सेवेंटी फाइव यूनिट में साढ़े बारह रुपए जो मिला है उतना नेट होने के बाद फिर पीएनएल में ट्रांसफर होगा। यही सेम चीज अब हम लोग यहां पर करके देखते हैं। यहां पर देखो एक्चुअल लॉस कितना हुआ है, तुमने सेवन थाउजेंड फिफ्टी यूनिट्स ट्रांसफर करी है इनपुट में और सिक्स फाइव टू फाइव यूनिट्स तुम्हारी आउटपुट में निकली, मतलब फाइव ट्वेंटी फाइव का तुम्हारा लॉस है।
तो जो स्क्रैप वेंडर आया होगा उसको 37.5 रुपीस का रेट से उसने तुमको स्क्रैप बेच दिया होगा, खरीद लिया होगा तुमसे, कितना, 19688 रुपीस का। तो तुम्हारी जर्नल एंट्री क्या होगी? जर्नल एंट्री होगी bank account debit 19688 to normal loss. Sir normal loss तो कवर ही नहीं हो पाया, कोई बात नहीं, जितना है उतना ही रहने दो, अभी जितना है उतना ही रहने दो, 19688। अब मैं चला गया नॉर्मल लॉस अकाउंट में 19688 बाय बैंक 19688। तो समझिए 26,438 रुपीस से तुम नॉर्मल लॉस मान के चल रहे थे वैल्यू कि इतनी रिकवरी होगी, लेकिन क्योंकि कम यूनिट्स तुम खराब करे, तुम्हारा कम लॉस हुआ, कम लॉस हुआ तो सिर्फ इतना ही रिकवर हो पाया बैंक से। अब जितना पैसा नहीं रिकवर हो पाया उसका क्या करोगे? अब वो तुम एबनॉर्मल गेन अकाउंट में चार्ज कर दोगे। क्यों? लॉजिक समझते हैं। 6750 टू नॉर्मल लॉस 6750 और पीएनएल में जो क्रेडिट होगा वो हो जाएगा तुम्हारा 25209 माइनस 6750 18459। जैसे अब नॉर्मल लॉस को तुम क्या बोलते थे कि तुम्हारी वजह से लॉस हुआ 7260 का, लेकिन तुम्हारी वजह से थोड़ी रिकवरी भी हुई, तो नेट पीएनएल में इतना गया। वैसे अब नॉर्मल गेन को उल्टा बोलोगे, तुम्हारी वजह से एक तो फायदा हुआ इतने रुपए का गेन हुआ, लेकिन क्योंकि तुम तुम्हारी वजह से कम लॉस हुआ है तो कम लॉस होने की वजह से कम स्क्रैप वैल्यू आई है, तो जितनी स्क्रैप वैल्यू कम पड़ी है नॉर्मल लॉस वाले को उसकी भरपाई तुम करोगे। तो ये भी पूरा का पूरा पीएनएल में नहीं जाएगा, नेट ऑफ होके पीएनएल में जाएगा। अब मैं आपको पीएनएल स्टेटमेंट दिखाता हूं और अब आप उससे वैल्यूज मैच कर लेना। ये देखो एबनॉर्मल गेन कितना आ रहा है 18459, 18459। एबनॉर्मल लॉस कितना आ रहा है? एबनॉर्मल लॉस आ रहा है 6322, 6323, 6322, ठीक है, वो राउंडिंग ऑफ का एक आध रुपए का अंतर है। That's what we have to understand here. और ये देखो 842297, 840297, 840297। फिर सेल्स निकालने के लिए तो कुछ नहीं, 15% से प्रॉफिट जोड़ दिया तो सेल्स आ गया, दैट्स. तो यहाँ पर बेसिकली समझना ये था सर कि normal loss account, abnormal loss account उनको कैसे बनाया जाता है, क्या जितना एबनॉर्मल लॉस अकाउंट दिख रहा है क्या उतना पूरा का पूरा पीएनएल में चला जाता है? जी नहीं, उसमें से स्क्रैप वैल्यू का नेट ऑफ होके फिर जाता है। क्या जितना का एबनॉर्मल गेन दिख रहा है पूरा का पूरा पीएनएल में क्रेडिट होता है? जी नहीं, स्क्रैप वैल्यू से नेट ऑफ होके फिर गेन क्रेडिट होता है तुम्हारा पीएनएल में। ठीक है दोस्त, चलो फाइन।
तो ये हो गया हमारा एक मास्टर एग्जाम्पल जो हमने पूरा लिख कर सॉल्व कर लिया है। अब आते हैं सर हम लोग वो वाले टॉपिक में जो इसका सेकेंड फेज है, that is valuation of W I P. So valuation of W I P मतलब क्या सर? कंफ्यूज मत होना इसमें, एक सिंपल फंडा मैंने क्लास के स्टार्टिंग में बताया था। कॉस्ट पर यूनिट निकालने के लिए न्यूमरेटर में चाहिए होती है नेट कॉस्ट और डिनोमिनेटर में चाहिए होता है नंबर ऑफ कंप्लीटेड यूनिट्स। अभी तक हमने जो भी सवाल किए उसमें हर unit number of completed units ही होती थी, लेकिन अब हमारे पास आधी अधूरी यूनिट्स आएंगी। Opening W I P, closing W I P, opening वाला इतने परसेंट कंप्लीट हुआ है, क्लोजिंग वाला इतने परसेंट कंप्लीट हुआ है, तो उन सब चीज़ों का एडजस्टमेंट करके फिर हमको एक equivalent number of completed units निकालनी पड़ेंगी, जिसको निकालने के लिए हम एक वर्किंग नोट बनाते हैं जिसका नाम है स्टेटमेंट ऑफ इक्विवेलेंट WIP। उससे हम लोग ये पूरा काम कर पाएंगे। ठीक है, यस, चलिए तो अब आगे बढ़ते हैं, स्टेटमेंट ऑफ इक्विवेलेंट WIP वाली चीज को समझते हैं। So valuation of WIP, okay, क्या बोल रहा है? As done in earlier example, average cost per unit कैसे निकाल रहे थे तुम? टोटल कॉस्ट को डिवाइड कर रहे थे नंबर ऑफ यूनिट से, लेकिन रियलिटी में most of the process type industry में कंटिन्यूअस वर्क होता रहता है। तो there is something called as opening and closing WIP, जिसकी वजह से अब तुम्हें जो कंप्लीटेड यूनिट्स निकालना है ना, उसके लिए तुम्हें थोड़ी डिफिकल्टी आती है। तो इसके लिए तुम क्या करते हो, जो भी यूनिट्स तुम्हारी डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस है ना, उसका एक परसेंटेज निकालते हो और परसेंटेज के बेसिस पे उसको कन्वर्ट कर देते हो इक्विवेलेंट कंप्लीटेड यूनिट्स के केस में, उसके फॉर्म में। तो कॉन्सेप्ट ऑफ इक्विवेलेंट यूनिट यही है कि जो भी परसेंटेज लगा हुआ उसको मल्टीप्लाई करके उसको कंप्लीट के बराबर मान लो। जैसे फॉर एग्जांपल आपकी 2000 यूनिट्स जो हैं वो प्रोसेस में है, जो अभी कंप्लीट नहीं हुई है, और उस पर अभी 60% काम हो गया है, तो उसे कितनी यूनिट के बराबर मानोगे? तुम उसे 1200 कंप्लीटेड यूनिट्स के बराबर मानोगे रादर देन 2000 यूनिट्स की बराबर। है 2000 यूनिट, लेकिन क्योंकि उसमें 60% काम लगा है तो कैलकुलेशन पॉइंट ऑफ व्यू से उसे तुम 1200 कंप्लीटेड यूनिट्स के बराबर मानोगे। ठीक है सर, नेक्स्ट। अब इसका कॉन्सेप्ट हमारे पास यहाँ पर आएगा, तो मैं अब ये छोटे वाले एग्जांपल्स नहीं ले रहा हूँ, सीधे एक बड़ा एग्जांपल ले लेता हूँ जिसमें हम फीफो और लीफो दोनों चीज़ को समझ सकें, फीफो और वेटेड एवरेज को। तो यहाँ पर भी हमारे पास दो तरीके की मेथड्स आती हैं, फीफो और वेटेड एवरेज, जिनको मैं एक बार तुमको ऊपर ऊपर से बता देता हूँ। देखो, फीफो वेटेड एवरेज, फीफो में क्या होता है, तुम्हारा जो ओपनिंग है, ओपनिंग WIP, उसकी कॉस्ट और करंट की कॉस्ट दोनों को तुम सेपरेट रखते हो। जब आपने मटेरियल costing भी पढ़ा होगा तब भी आपने देखा होगा, जब आप स्टोर लेजर बनाते हो तो ओपनिंग यूनिट्स ओपनिंग यूनिट्स हैं, नई वाली यूनिट्स अलग दिखाई जाती हैं और बैलेंस में भी दोनों को अलग अलग दिखाते हो। जब इशू करते हो तो पहले अलग रेट करते हो, दूसरा अलग रेट करते हो, मिक्स नहीं करते। लेकिन वेटेड एवरेज में तुम क्या करते हो, ओपनिंग डब्ल्यूआईपी की कॉस्ट और यूनिट्स और करंट पीरियड की भी कॉस्ट और यूनिट्स को जो है तुम मर्ज कर देते हो। तो यहां पर फर्क ये आता है कि यहां पर जब तुम कॉस्ट पर यूनिट निकालने जाओगे ना, वो सिर्फ करंट के लिए निकलेगा, और ओपनिंग के लिए जो तुम कॉस्ट लेते हो वो एक्चुअल्स वाली लेते हो पिछले पीरियड की, उसमें ये पर यूनिट को यूज नहीं करते। लेकिन जब तुम वेटेड एवरेज मेथड यूज करते हो तो तुम्हारे पास एक ही कॉस्ट पर यूनिट निकलती है, वो कंबाइंड होती है। तो ये रिलेटिवली ज़्यादा ईजी पड़ता है, ये वाला पार्ट जब वेटेड एवरेज से किया जाता है तो ज़्यादा ईजी पड़ता है। लेकिन हमको दोनों बनना चाहिए, क्यों? क्योंकि क्वेश्चन हमको जो बोलेगा हमको तो उसी मेथड को यूज करना है। क्या दोनों से आंसर बदलते हैं? जी हाँ। क्या कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम बदल नहीं जाता था मेथड चेंज करने से? तो आंसर भी बदलते, मेथड भी बदलती, इसलिए सर हमको दोनों बनना चाहिए, दोनों समझ में आना चाहिए। अब एक क्वेश्चन लेते हैं बढ़िया सा, पहले पहले फीफो वाला कोई सा लेते हैं, उसके बाद वेटेड एवरेज लेंगे, क्योंकि वेटेड एवरेज तो ईजी है। ये रहा। तो जैसे ये देखिए, Hill Manufacturing Limited uses process costing to manufacture water density sensor for hydro sector. The following information pertains to operation for the month of May. Opening WIP 16,000 units. इस पीरियड में तुमने एक लाख यूनिट्स पर काम करना शुरू किया। अब लॉजिक समझ रहे हो, सोलह हजार यूनिट्स तुम्हारी वैसी थी जिन पर पहले से काम चल रहा था, जो कंप्लीट नहीं हो पाया था पिछले पीरियड में, इस बार के लिए वो ओपनिंग कहला गया। इस बार जो नया काम शुरू हुआ एक लाख यूनिट्स पर शुरू हुआ। इस बार कितनी यूनिट्स तुमने प्रोड्यूस कर दी? 92,000। अब समझो बात को, जो 92,000 यूनिट्स तुमने प्रोड्यूस करी होंगी ना, उसमें से 16,000 तो पहले वो वाली प्रोड्यूस हुई होंगी जो पहले से बन रही थी, जो कि स्टार्टेड इन प्रीवियस पीरियड, उसी को तो हम लोग ओपनिंग डब्ल्यूआईपी बोलते हैं। तो रिमेनिंग कितनी यूनिट ऐसी होंगी जो इसी बार बनना शुरू हुई और इसी बार खत्म हो गई? 76।
न्यूली स्टार्टेड और इसी बार कंप्लीट हो गई। अब देखो एक लाख में से 76 यूनिट इसी बार की कंप्लीट हो गई, तो बाकी जो 24,000 बची वो तुम्हारी क्लोजिंग डब्ल्यूआईपी, मतलब जिन पर अभी भी काम चल रहा है, जो अगले पीरियड में जाके खत्म होगी। अब बोल रहा है ओपनिंग डब्ल्यूआईपी जो है तुम्हारा, उसमें 60% मटेरियल लग चुका था, लेकिन कन्वर्जन कॉस्ट, कन्वर्जन कॉस्ट मतलब लेबर प्लस ओवरहेड, वो सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा लगा था 20%। इसका मतलब ये 16,000 यूनिट जो पिछले पीरियड में बनना शुरू हो गई थी, पिछले ही पीरियड पर इस पर 60% मटेरियल लग चुका था और 20% लेबर ओवरहेड। तो इस पीरियड में कितना लगेगा? तो इस पीरियड में 40% मटेरियल लगेगा और 80% लेबर ओवरहेड लगेगा। रही बात तुम्हारे क्लोजिंग की, तो बोल रहा है एंडिंग इन्वेंट्री में 90% मटेरियल लग चुका है और 40% कन्वर्जन कॉस्ट लग चुका है। तो इसमें मटेरियल 90% है और लेबर ओवरहेड तुम्हारा इसमें 40% लग चुका है। Cost pertaining to the period are given as below. Sir जो बिगिनिंग की इन्वेंट्री है, बिगिनिंग की इन्वेंट्री ये वाली 16,000 यूनिट्स, इस पर जो कॉस्ट लग चुकी है उसकी वैल्यू कितनी है? तो सर उस पर मटेरियल इतने रुपए का लग चुका है, लेबर इतने रुपए का लग चुका है और ओवरहेड्स इतने रुपए का लग चुका है। और इस करंट पीरियड में हमने जो टोटल खर्चा किया है वो ये रहा। अब आपको बताना using the FIFO method the equivalent number of units of production of material and then you have to find out cost per equivalent unit. देखो कॉस्ट पर यूनिट तो निकालना ही अल्टीमेटली। तो अब मैं आपको फॉर्मेट दिखाता हूं स्टेटमेंट ऑफ इक्विवेलेंट प्रोडक्शन का। फॉर्मेट में सबसे पहले हमारे पास आता है पर्टिकुलर्स, यूनिट्स, इनपुट यूनिट्स लिख देता हूं बेसिकली, और फिर पर्टिकुलर्स, और फिर लिख देता हूं आउटपुट यूनिट्स। फिर ये जो आउटपुट यूनिट्स है इसमें परसेंटेज लगा के पहले मटेरियल के पॉइंट ऑफ व्यू से, उसके बाद लेबर प्लस ओवरहेड के पॉइंट ऑफ व्यू से, परसेंटेज यूनिट्स, परसेंटेज यूनिट्स, ये तुमको निकालना है।
अब सबसे पहले मैंने बोला इनपुट कितना लिया मैंने, सर इनपुट मेरे पास दो हैं, एक तो ओपनिंग में सोलह हज़ार था और नया इस बार डाला वो, तो ओपनिंग डब्ल्यू आई पी में सिक्सटीन थाउजेंड यूनिट्स और स्टार्टेड फ्रेश या न्यू या इंट्रोड्यूस्ड वन लाख यूनिट्स, तो एक लाख सोलह हजार यूनिट्स का इनपुट है। अब रही बात आउटपुट की, तो आउटपुट के लिए अगर मैं बोलूं आपसे, तो आउटपुट के लिए हमारे पास है कितना हमने कंप्लीट किया, नाइन्टी टू थाउजेंड। अब जितना हमने कंप्लीट किया ना उसके दो टुकड़े बनाएंगे। जो भी कंप्लीटेड प्रोडक्शन है उसमें पहला आएगा फ्रॉम ओपनिंग डब्ल्यू आई पी sixteen thousand और दूसरा आएगा from, from opening W I P sixteen thousand and from new seventy six thousand, तभी तो नाइन्टी टू थाउजेंड पूरा होगा। अब यहां पर परसेंटेज लगाएंगे हम लोग, दोनों के परसेंटेज। तो मैं बोलूंगा कि जो सोलह हजार यूनिट्स मेरी कंप्लीट हुई हैं पहले, उन पर पूरा पूरा कॉस्ट नहीं लगा है, उन पर मटेरियल तो ऑलरेडी लग चुका था सिक्सटी, मटेरियल से फोर्टी परसेंट लगा है, और उन पर लेबर ओवरहेड्स ऑलरेडी ट्वेंटी परसेंट लग चुका था, तो अभी एटी और लगा है। तो sixteen thousand into forty percent जो sixty four hundred units and sixteen thousand into eighty percent which is twelve thousand eight hundred units. ये हुआ तुम्हारा ओपनिंग वाला। लेकिन जो सेवेंटी सिक्स थाउजेंड यूनिट जो इसी बार बननी शुरू हुई और इसी बार खत्म भी हो गई, उस पर तो पूरी की पूरी कॉस्ट सेवेंटी सिक्स थाउजेंड यूनिट के लिए इसी बार लगी है सौ प्रतिशत। और अब आता है यहां पर हमारे पास, ये हो गया नाइन्टी टू, तो अब आएगा आपके पास closing W I P. Closing W I P तुमको दिया है ट्वेंटी फोर थाउजेंड यूनिट्स, जिसपे नाइन्टी फोर्टी कंप्लीट है। तो ये twenty four thousand units into ninety percent completion, तो मटेरियल लग चुका है उस पर नाइन्टी परसेंट, मतलब twenty one thousand six hundred completed units के लायक मटेरियल कहलाएगा। और नाइन्टी के बाद दूसरा सिक्सटी है कि फोर्टी है, कितना है, नाइन्टी और फोर्टी है, तो नाइन्टी सिक्स हंड्रेड लायक कन्वर्जन कॉस्ट लग चुकी है। अब पहले इनपुट आउटपुट को मैच कर लेते हैं। वन लाख सिक्सटीन थाउजेंड, ये भी वन लाख सिक्सटीन थाउजेंड होना चाहिए, ठीक है सर।
अब मटेरियल के पॉइंट ऑफ व्यू से कितने यूनिट का खर्चा हो चुका है इस बार? मटेरियल के पॉइंट ऑफ व्यू से, मटेरियल के पॉइंट ऑफ व्यू से तुमने कितनी कंप्लीटेड यूनिट्स पर खर्चा कर दिया है? वन लाख फोर थाउजेंड। और वही अगर लेबर और ओवरहेड्स के पॉइंट ऑफ व्यू से गिना जाए तो 98,400 यूनिट्स के लायक आपने खर्च कर दिया। ये कहलाता है तुम्हारा स्टेटमेंट ऑफ इक्विवेलेंट प्रोडक्शन, जिसमें तुम मटेरियल के व्यू पॉइंट से कितनी नंबर ऑफ इक्विवेलेंट यूनिट से वो निकालते हो, लेबर ओवरहेड्स के व्यू पॉइंट से कितनी वो निकालते हो। अब ये तो हुआ स्टेटमेंट ऑफ इक्विवेलेंट। अब तुमको निकालना कॉस्ट पर यूनिट। तो कॉस्ट किस किस चीज की? मटेरियल की, लेबर की और ओवरहेड्स की। तो पहले हम लोग कॉस्ट लिख देते हैं और उसके बाद यहां पर लिख देंगे नंबर ऑफ इक्विवेलेंट यूनिट्स। तो कॉस्ट हम लोगों को दी हुई है कितनी? Four lakh seventy nine thousand rupees. Labour की कॉस्ट है one eighty two eight eight zero और ओवरहेड्स की कॉस्ट है three ninety one one sixty. इसको हमको डिवाइड करना है sir number of equivalent units के साथ, जो कि हमने ऑलरेडी निकाल दिया है वन लाख फोर थाउजेंड मटेरियल के व्यू पॉइंट से और ninety eight thousand four hundred labour और ओवरहेड्स के व्यू पॉइंट से। अब इसको तुम इससे डिवाइड कर देते हो तो काम हो जाता है तुम्हारा। Four point six zero five cost per unit, one point eight five eight five और three nine one one six zero divided by ninety eight four hundred, three point nine seven five two. ये आ गई तुम्हारी कॉस्ट पर इक्विवेलेंट यूनिट। तो इसके साथ हम लोगों ने क्वेश्चन कर लिया, ठीक है, कॉस्ट पर इक्विवेलेंट यूनिट। तो बेसिकली फीफो मेथड में क्या समझ में आया तुमको कि फीफो निकालते समय तुम इन दोनों को सेपरेट आउट कर देते हो, करंट को अलग लेते हो, ओपनिंग को अलग लेते हो। ओपनिंग का सिर्फ वो पोर्शन लेते हो जिसपे इस बार काम हुआ है, जो पिछली बार काम हुआ है उसको अलग रखोगे। यहां पर भी जो तुमने कॉस्ट ली है सिर्फ करंट वाली है, तो ये वाली यूनिट्स भी सिर्फ करंट वाली है कि करंट पीरियड में कितनी कंप्लीटेड यूनिट्स कहलाई। अब हम लोग एक वेटेड एवरेज का क्वेश्चन करेंगे, इसमें यही चीज तुम्हारी उल्टी हो जाएगी, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर कॉस्ट पर यूनिट हमारा कितना आ रहा है। अच्छा, इन्होंने ओवरऑल निकाल दिया टोटल, कन्वर्जन कॉस्ट का 5.83, 5.83 हमारा इन दोनों का टोटल करो कितना आ रहा है, ये भी 5.83 आना चाहिए दोनों का टोटल, 3.97 एंड 1.8585, हाँ वही आ रहा है 5.83। तो हमने तो मटेरियल का भी निकाल दिया, लेबर का भी निकाल दिया, ओवरहेड्स का भी निकाल दिया, उन्होंने सिर्फ कन्वर्जन कॉस्ट का पूछा था। और ये देखो nine one lakh four thousand ninety eight four hundred, ठीक ब्रो। अब हम लोग एक वेटेड एवरेज वाला क्वेश्चन करते हैं, ठीक है, जिसमें लॉसेस भी हैं और वेटेड एवरेज भी है, सब कुछ है, तो और बढ़िया तरीके से आपको चीज़ें समझ में आएंगी यहाँ पर भी। सो, देखिए, following details are related to the work done in process one by X Y Z company during the month of March. Opening W I P 2000 units, तो 2000 यूनिट्स ओपनिंग में थी जिसपे इतने इतने रुपए का मटेरियल लेबर ओवरहेड लग चुका था। इस पर्टिकुलर पीरियड में 38,000 नई यूनिट हमने बनाना चालू करी और इतनी यूनिट्स का टोटल लॉस हुआ है, जिस टोटल लॉस में भी पूरा मटेरियल तो लग चुका था, लेबर ओवरहेड्स पूरा नहीं लगा हुआ है। क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी में 2000 यूनिट्स है जिसमें मटेरियल पूरा लग गया था, लेबर ओवरहेड्स पूरा नहीं लगा है, 80% लगा है। Unit finished and transfer 35,000, normal loss 5% of total input including opening, scrapped fetch rupees 20 per piece. You are required to prepare using average method, weighted average method. Cost, statement of equivalent production, statement of cost, statement of distribution cost और प्रोसेस अकाउंट भी बना देना फाइनली। तो ये एक मास्टर क्वेश्चन है जिसमें सब कुछ कवर हो रहा है, इसको भी हम लोग कर लेंगे भाई बढ़िया तरीके से। सो ये लीजिए statement of equivalent W I P, equivalent production units, वही particulars, input units, particulars, output units, उसके बाद फिर मटेरियल, लेबर या ओवरहेड, दोनों के परसेंटेज सेम ही है जनरली, परसेंटेज यूनिट्स और परसेंटेज यूनिट्स, ठीक है। हमने इनपुट में ओपनिंग लिया था कितना, 2000 यूनिट्स, और इंट्रोड्यूस कितना किया था इस बार, तो इंट्रोड्यूस्ड यूनिट्स थी तुम्हारी 38,000 यूनिट्स, मतलब टोटल 40,000 का इनपुट था। इसमें से कितना तुमने इस बार अगले प्रोसेस में ट्रांसफर कर दिया, 35,000 यूनिट्स। अब यहां पर जब मैं आउटपुट लिखूंगा, आउटपुट टू नेक्स्ट प्रोसेस, तो इस बात को ध्यान दीजिए, मैं इसमें ओपनिंग और करंट वाले को अलग-अलग नहीं कर रहा हूं क्योंकि एवरेज मेथड है, मेरे लिए सब बराबर हो जाएंगे। यहाँ पर पूरी 35,000 यूनिट्स मेरे लिए बराबर है, ठीक है। अब और क्या लोगे सर, नॉर्मल लॉस ले लोगे। नॉर्मल लॉस हमको दिया है 5% of total input including opening, तो 40,000 का 5% विच इज 2,000 यूनिट्स। और फिर तुमको एक चीज और दी हुई है, that is closing W I P. Closing W I P है 2,000 यूनिट्स, क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी है 2,000 यूनिट्स। अगर ये मैच कर गया तब तो ठीक है, अगर मैच नहीं किया तो जरूर एबनॉर्मल लॉस या एबनॉर्मल गेन कुछ होगा। सो ये हो रहा है 40,000 यूनिट्स और ये हो रहा है 35 और 2 37 टू 39, 1,000 का शॉर्टेज आ रहा है, वो 1,000 हो जाएगा तुम्हारा एबनॉर्मल लॉस, ठीक है। अब इसका परसेंटेज कैसे लेंगे वो समझते हैं। तो देखिए सर, जो आउटपुट निकला है उसमें तो मैं यही मान के चलूंगा, क्योंकि ओपनिंग वाले को तुमने करंट के साथ मर्ज कर दिया तो 100% मटेरियल इसी बार लगा है, पूरी 35,000 यूनिट्स, और 100% लेबर ओवरहेड भी इस तरफ इसी बार लगा है, पूरी 35,000 units. That is what is output to next process. उसके बाद normal loss. Sir normal loss की यूनिट एक ऐसी यूनिट है जो कि आप जब नेट यूनिट्स निकालते हो डिनोमिनेटर में तो माइनस की जाती है। अब मैंने बोला यार इसको अभी मैं 100% ले लूं और बाद में जाके माइनस कर दूं, इससे बेटर तो ये होगा उसको मैं लूं ही ना, बेटर होगा उसको मैं लूं ही ना। जिस चीज को आपको इवेंचुअली माइनस कर देना है तो उसको लो ही मत। तो हमेशा स्टेटमेंट ऑफ इक्विवेलेंट WIP के फॉर्मेट में हम नॉर्मल लॉस को जीरो लेते हैं। अब आती है अब नॉर्मल लॉस की बारी। अगर क्वेश्चन में कुछ ना दिया हो तब तो 100 100 लेना है, लेकिन अगर क्वेश्चन में डिटेल दिया है स्क्रैपिंग का कि 3000 यूनिट्स तुम्हारी स्क्रैप हुई है जिसमें मटेरियल 100% और लेबर ओवरहेड्स 80% लगा था, तो ये 80% तुमको ध्यान देना पड़ेगा। तो 1000 की एबनॉर्मल लॉस मटेरियल के पॉइंट ऑफ व्यू से तो 1000 कहलाएगी, लेकिन लेबर ओवरहेड्स के पॉइंट ऑफ व्यू से 800 कहलाएगी। और वही क्लोजिंग WIP में भी यही परसेंटेज दिया हुआ है, I guess एक बार चेक कर लेते हैं। क्लोजिंग WIP में 100 और 80, तो 2000 1600।
because this is 80%। इसका और इसका अब आपको टोटल करना है। ठीक है सर, कर लेते हैं। So 35K, 1000 and 2000, the answer is 38,000 units. And 35,000 plus 1600 plus 800, which is 37,400 units. ये हो गया आपका लेबर और ओवरहेड्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। ये हमने निकाला अभी स्टेटमेंट ऑफ इक्विवेलेंट WIP। अब ये नंबर ऑफ यूनिट्स दोनों निकल के जाएंगे कॉस्ट पर यूनिट का कैलकुलेशन करने के लिए। अब इस बार कॉस्ट पर यूनिट अलग निकलेगी। अब क्योंकि तुमने ओपनिंग के यूनिट्स को करंट यूनिट के साथ मर्ज कर दिया है तो कॉस्ट भी मर्ज करनी पड़ेगी। सो, सबसे पहले यहां लिख देता हूं मैं material, labour, overheads and total. पहले कॉस्ट, ओपनिंग कॉस्ट और फिर करंट कॉस्ट। सो ओपनिंग में मटेरियल, लेबर, ओवरहेड्स कितना लगा हुआ है वो दिया है क्या? दिया है सर 80, 15 एंड 45, 80, 15 एंड 45। और करंट पीरियड में कितना मटेरियल, लेबर, ओवरहेड लगा है? तो करंट पीरियड में लगा है 14,80,359 और 1077। इतना करंट पीरियड का कॉस्ट आपका लगा है 1077। ठीक है, अब ये हो गया टोटल कॉस्ट तुम्हारा, जिसको तुमको यूज करना है डिवाइडेड बाय करने के लिए नंबर ऑफ यूनिट से। तो इसके मैं यहाँ ले लेता हूँ 80,000, 14,80,000, that is 15,60,000। उसके बाद 15,000 plus 359,000 which is 374,000, 45,000 and 1077000 which is 1122000। ये हो गया। अब एक चीज और याद रखनी है तुमको, दैट इज जब भी तुम कॉस्ट पर यूनिट निकालते हो तो स्क्रैप वैल्यू माइनस करते हो। जब तीनों कंपोनेंट अलग अलग दिए हो तो कहां से माइनस करूं स्क्रैप वैल्यू? तब स्क्रैप वैल्यू आप माइनस करोगे सिर्फ और सिर्फ मटेरियल से, scrap value of normal loss. तो कितनी स्क्रैप वैल्यू दी है क्वेश्चन में? स्क्रैप वैल्यू 20 रुपीज पर पीस, और हमने नॉर्मल लॉस किया है 1000 यूनिट्स का, आई गेस 2000 यूनिट्स का, 40,000। और कहीं से माइनस नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ मटेरियल से, बाकी सेम रहेंगे।
ये हो जाएगा फिफ्टीन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। बस अभी हो गया नेट कॉस्ट। इसमें अब तुमको डिवाइड करना है नंबर ऑफ इक्विवेलेंट यूनिट्स। तो नंबर ऑफ इक्विवेलेंट यूनिट्स आपकी कितनी है, thirty eight thousand and thirty seven four hundred. तो ये होगा fifteen lakh twenty thousand divided by thirty eight thousand which is forty rupees per unit. Three seventy four K divided by thirty seven four hundred मतलब ten rupees per unit, and double one double two K divided by thirty seven four hundred which is thirty per unit again. तो एक कंप्लीट यूनिट्स को बनने में चालीस, दस, पचास, तीस, अस्सी रुपए पर यूनिट लग जाएगा। एक कंप्लीट यूनिट को बनने में एटी रुपीज पर यूनिट लग जाएगा। अभी हमने क्या क्या कर दिया, अभी हमने ये निकाल दिया, ये निकाल दिया है। अब हम लोगों को कॉस्ट डिस्ट्रीब्यूट करनी है। तो इसमें क्या क्या निकालोगे, जो भी क्रेडिट साइड के आइटम है उनकी वैल्यू निकालना है। तो सबसे पहले निकालूंगा cost of goods transferred. Simple है सर, आपने थर्टी फाइव थाउजेंड यूनिट्स आउटपुट बनाया है और एक यूनिट की कॉस्ट एटी रुपीज है, हो गया thirty five thousand into eighty, क्योंकि पूरा कंप्लीट है ना ये, तो पूरी कॉस्ट लगा दो सीधे ट्वेंटी एट लाख रुपीज की। और वही अगर मैं बात करूं कॉस्ट ऑफ एबनॉर्मल लॉस, तो एबनॉर्मल लॉस आपका एक हज़ार यूनिट्स का था, लेकिन उसमें कैच है। कैच ये है कि मटेरियल के पॉइंट ऑफ व्यू से तो वो पूरा कंप्लीट था चालीस रुपए, लेकिन लेबर और ओवरहेड्स के पॉइंट ऑफ व्यू से सिर्फ एटी परसेंट कंप्लीट था। लेबर और ओवरहेड्स के पॉइंट ऑफ व्यू से एटी परसेंट कंप्लीट था, और लेबर और ओवरहेड्स भी चालीस रुपए है, थर्टी प्लस टेन, तो सेवेंटी टू थाउजेंड रुपीज़ का तुम्हारा कॉस्ट ऑफ एबनॉर्मल लॉस आएगा। और लास्ट आता है cost of closing W I P. Closing W I P में भी वही सीन है, दो हज़ार यूनिट्स हैं जिस पर पूरा मटेरियल लग चुका है सौ परसेंट का, लेकिन जो बाकी दो हज़ार यूनिट है उस पर एट्टी परसेंट है, तो उसको सोलह सौ के बराबर ले लो, तो इसका डबल आ जाएगा वन फोर्टी फोर थाउजेंड।
बस अब प्रोसेस अकाउंट हम लोग क्वेश्चन से देख लेते हैं, सॉल्यूशन से। तो देख लेते हैं प्रोसेस अकाउंट भाई, ये सारी चीज़ तो हमने निकाल दी, आ, ये सब तो ठीक है, नो प्रॉब्लम। नॉर्मल लॉस चालीस, abnormal loss seventy two thousand, closing W P one forty four और प्रोसेस अट्ठाईस लाख। फिर एबनॉर्मल और नॉर्मल लॉस अकाउंट बनाना मैंने तुमको ऑलरेडी पहले ही सिखा दिया था, तो उसमें हमको कुछ और अलग से करने की जरूरत एज सच नहीं है, ठीक है, we have already understood that. अब ये पॉइंट तुम्हारा कौन सा वाला हो गया सर, ये हमने समझ लिया है, वेटेड एवरेज भी समझ लिया और फीफो भी समझ लिया, तो दो हमारे टाइप के मेथड्स कंप्लीट हो गए इसके अंदर। बाकी फिर सिमिलर टाइप के क्वेश्चंस हैं, उसमें कोई बहुत ज़्यादा अलग बात नहीं है, परसेंटेज चेंज हो जाता है, डेटा चेंज हो जाता है, दैट्स इट। फिर आता है inter process profit. Inter process profit जो है वो हमारा आखिरी टॉपिक इसका कहलाएगा। इंटर प्रोसेस प्रॉफिट से पहले एक चीज़ मुझे याद आ रही है, हाँ एक क्वेश्चन में हमारे पास कुछ खास बात थी that we have to understand, जिसमें मल्टीपल दो प्रोसेस में दोनों जगह हमको इस, हाँ ये वाला। अब एक्सरसाइज क्वेश्चन फाइव देखिए, इसमें क्या दिया हुआ है सर, एक कंपनी प्रोड्यूस कर रही है कंपोनेंट जो कि दो प्रोसेस से पास हो रहा है। During the month of April material for forty thousand components were put in process one, मतलब चालीस हजार यूनिट्स इनपुट है प्रोसेस वन में, जिसमें से थर्टी थाउजेंड कंप्लीट हो गई और अगले प्रोसेस में चली गई। जो नहीं ट्रांसफर हुई, those who are not transfer to process two were hundred percent complete as to material and fifty percent. तो जो भी क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी है उसमें मटेरियल तो पूरा लग गया, लेकिन लेबर ओवरहेड्स अभी आधा ही लगा हुआ है। प्रोसेस वन में मटेरियल वेजेस और ओवरहेड्स की कॉस्ट दी हुई है। Of those transfer to process two, twenty eight thousand units were completed and transfer to F G. अब तुमने सेकंड प्रोसेस में थर्टी थाउजेंड डाला, उस थर्टी थाउजेंड में से ट्वेंटी एट थाउजेंड सेकंड बार भी प्रोसेस हो गया, दो हजार यूनिट्स अभी भी बच गई। There was a normal loss with no salvage value of two hundred units in process two, और बाकी अठारह सौ यूनिट तुम्हारी क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी हो जाएंगी, जिसमें हंड्रेड परसेंट मटेरियल लग गया है और पच्चीस परसेंट वेजेस और ओवरहेड्स लगे हैं, सेवेंटी फाइव परसेंट बाकी है। No further process material cost occur after introduction at the first process until the end of the second process when protective packing is applied to the component. अब यहां पर पैकिंग वाली भी एक बात आती है, बोला सेकंड प्रोसेस में जो गुड्स कंप्लीट हो जाता है उसकी पैकिंग भी कर देते हैं, तो पैकिंग की कॉस्ट एक ऐसी कॉस्ट है जो सिर्फ उन यूनिट्स पर लगती है जो वाकई में कंप्लीट है। ऐसा नहीं कि तुमने परसेंटेज कंप्लीशन करके क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी में भी पैकिंग कर दी, अरे जो चीज अधूरी उसमें पैकिंग कैसे करोगे, तो पैकिंग तो सच में सिर्फ उन यूनिट्स पे होगा जो कंप्लीट है, तो पैकिंग सिर्फ ट्वेंटी एट थाउजेंड यूनिट्स पर होगी, ठीक है। पैकिंग मटेरियल की कॉस्ट चार हजार रुपए दी है, डायरेक्ट वेजेस सेकंड प्रोसेस का दिया हुआ फैक्ट्री, मतलब एक्स्ट्रा मटेरियल कुछ और नहीं लगा है, सिर्फ पैकिंग मटेरियल है। लेकिन भाई प्रोसेस वन से जो चीज निकल कर प्रोसेस टू में आई है ना, वो भी प्रोसेस टू के लिए काइंड ऑफ मटेरियल जैसा ही ट्रीट होता है, इनपुट। तो आप देखो इसके सॉल्यूशन में हम लोग देख लेते हैं।
सबसे पहले statement of equivalent production, material wages uncompleted units thirty thirty thousand, closing stock of W I P जो है उसमें तुम्हारा लेबर ओवरहेड सिर्फ पचास पचास परसेंट लगा था, तो वहां तुम पूरा दस हजार ना लेकर पाँच पाँच हजार लोगे, तो मटेरियल के पॉइंट ऑफ व्यू से तो फोर्टी थाउजेंड पूरी यूनिट्स बन गई, लेकिन वेजेस और ओवरहेड्स के पॉइंट ऑफ व्यू से थर्टी और फाइव, थर्टी फाइव, इसको पूरा टेन नहीं ले सकते थे ना क्योंकि पचास परसेंट कंप्लीट था। अब प्रोसेस वन जब मैंने बनाया तो प्रोसेस वन अकाउंट में ये देखो कॉस्ट डेबिट कर दी, उसके बाद ये प्रोसेस कॉस्ट पर यूनिट, ये लोग कैसा भाई कैसा स्टेटमेंट बना रहे हैं ये लोग, अच्छा यहाँ है प्रोसेस वन अकाउंट, तभी मैं सोचूं क्या हो रहा है। तो ये रही कॉस्ट तुम्हारी, ये रही नंबर ऑफ इक्विवेलेंट यूनिट्स, ये आ गई कॉस्ट पर यूनिट। ये कॉस्ट पर यूनिट को तुम मल्टीप्लाई करते जाना तो material wages overheads process two cost thirty thousand, thirty thousand into total cost per unit, ये थ्री नाइन सिक्स फाइव आ गया। उसके बाद तुम्हारा क्लोजिंग डब्ल्यू आई पी, वहाँ मटेरियल तो पूरा लग जाएगा लेकिन लेबर ओवरहेड्स में पाँच हज़ार के हिसाब से रेट लगाना, ये आ गया। ये तुम्हारा प्रोसेस वन अकाउंट। इसमें मजा है प्रोसेस टू के अंदर, वन तो क्या नॉर्मल है जो हम अभी तक कर रहे थे, टू में मजा है। टू में देखो अब, टू में तुमने किसको मटेरियल माना है, टू में तुमने मटेरियल माना है जो यहां से आउटपुट निकला है वन में से, जो वन में से आउटपुट निकला है ना वो टू के लिए मटेरियल की तरह है। Thirty thousand units were completed and transfer to process two. तो प्रोसेस टू में जब तुमने statement of equivalent W I P बनाया तो देखो तुम ले रहे हो कि भाई जो कंप्लीटेड यूनिट्स हैं उस पर मटेरियल पूरा लग गया है, वेजेस पूरा लग गया है, ओवरहेड्स पूरी लग गई है, ठीक है। लेकिन जो क्लोजिंग में है उस पर सौ परसेंट मटेरियल तो लग गया, लेकिन वेजेस और ओवरहेड्स तुम्हारी जो है वो कितने कितने परसेंट लगी, पच्चीस पच्चीस परसेंट लगी है, ठीक है। ऐसे करके तुम्हारा टोटल मटेरियल आ गया, टोटल ये आ गया। अब देखो मटेरियल वेजेस ओवरहेड्स, कॉस्ट कहाँ से आई मटेरियल की, अरे ये तो यही वाली कॉस्ट है, वही तो बोल रहा हूं मैं कि प्रोसेस वन का जो आउटपुट है वही प्रोसेस टू के लिए इनपुट बना है मटेरियल। तो यहाँ मटेरियल वर्ड से कंफ्यूज मत होना कि सर क्वेश्चन में तो कहीं मटेरियल दिया ही नहीं था और पैकिंग तो अलग से लिखना था, तो पैकिंग तो अलग से हो गई, फिर ये वाला मटेरियल कहाँ से आया, ये मटेरियल का मतलब है प्रोसेस वन का आउटपुट, वो प्रोसेस टू के लिए इनपुट बना है, ठीक है सर। फिर नंबर ऑफ यूनिट से डिवाइड कर दिया तो कॉस्ट पर यूनिट आ गई, फिर उसके हिसाब से डब्ल्यू I P का और फिनिश का दोनों का स्टॉक निकाल दिया। खास बात इसके अंदर यह है सर कि जो तुम्हारा फिनिश्ड स्टॉक है, जो सच में फिनिश हो गया है, उस पर पूरा का पूरा प्रोटेक्टिव पैकिंग का कॉस्ट लगेगा चार हजार रुपए का। इसलिए देखना जब तुम फिनिश स्टॉक लिख रहे हो ना तो four two six zero seven की जगह चार हजार जोड़ के लिख रहे हो, ये खास बात थी यहाँ पर। और रही बात तुम्हारे डब्ल्यू I P की, तो उसमें पैकिंग तो होगा ही नहीं ना, डब्ल्यू I P पे क्यों पैकिंग होगी, इसलिए डब्ल्यू I P को एज इट इज लिख दिया, ठीक है। ये था इस और इस एक और क्वेश्चन का खास बात। उसके बाद healthy sweets, healthy sweets is engage in the manufacturing of jaggery, it process involve sugar cane crushing. यहां पर यूनिट्स का लोचा है, केजी में डाल रहे हो और लीटर में निकल रहा है, तो कैसे करेंगे सर, समझेंगे समझेंगे, नो प्रॉब्लम।
हेल्दी स्वीट्स कंपनी का नाम है जो गुड़ बनाती है, जैगरी। प्रोसेस में ये दिया हुआ कि शुगर केन जो है वो क्रश हो जाता है जूस एक्सट्रैक्शन के लिए, फिर फिल्टर होता है, फिर बॉइलिंग होता है जूस का, कुछ केमिकल उसमें डालते हैं, फिर उसको ठंडा करते हैं, फिर काटते हैं तो वो बड़े बड़े पीसेस बन जाते हैं गुड़ के। पूरी प्रोसेस समझा दी तुमको। Main process of juice extraction, उसको हमने प्रोसेस वन माना है, वो पुराने तरीके से होती है। फिर उसमें फिल्टरिंग और बॉइलिंग करते हैं, वो प्रोसेस टू है। The solidified blocks are then cut, packed and dispatch. For manufacturing 10 kg of jaggery, 100 kg of sugar cane is required. 100 kilo जब तुम गन्ना डालते हो, फिर उसका फिर क्रश होकर जूस निकलता है, फिर उसको सुखाते हो, मात्र 10 किलो गुड़ बनता है, which extracts only 45 litre of juice. तो 100 kg of sugar cane डालोगे तो 45 लीटर ऑफ जूस निकलेगा। Following information is given of process one. Opening में 4500 लीटर था तुम्हारे पास, मतलब उसमें ऑलरेडी क्रशिंग हो चुकी है, प्रोसेस वन हो चुका है। शुगर केन, शुगर केन पचास हजार रुपए का लग चुका है, लेबर ओवरहेड्स इतने रुपए का लग चुका है। इस बार जो तुमने शुगर केन इंट्रोड्यूस किया वो एक लाख केजी का इंट्रोड्यूस किया। डायरेक्ट लेबर है तुमको इतना, ओवरहेड्स इतना, abnormal loss one thousand, degree of completion of losses दिया हुआ है, क्लोजिंग डब्ल्यूआईपी में भी डिग्री ऑफ कंप्लीशन दिया है। अब बोल रहा है extracted juice transferred for filtering and boiling, output हो गया। वन लीटर ऑफ जूस को वन केजी के बराबर मानना है। अब ठीक है सर, अब राहत मिली, नहीं तो मैं तो कंफ्यूज हो रहा था। तो ये जो एक लाख केजी है ना, इसको तुम एक लाख लीटर के बराबर मान लेना। इसका मतलब एक लाख लीटर का इनपुट डालने से अगर मात्र 45 लीटर ऑफ जूस निकलता है तो 55% का नॉर्मल लॉस है। यस, 55% का नॉर्मल लॉस है, वही खास बात थी इस क्वेश्चन के अंदर। तो देखिए आप 55% नॉर्मल लॉस कैसे बोले, 100 KG of sugar cane extract 45 litre of juice, और 100 केजी ऑफ शुगर केन को हम 100 लीटर मानेंगे क्योंकि एक लीटर को एक केजी मानना है। तो तुम्हें खुद से ऑलरेडी पता है कि 45 लीटर ही निकलता है, तो 55% तो तुम्हारा नॉर्मल लॉस हो गया। ठीक है दोस्त, चलो तो ओपनिंग में तुमने 4500 लीटर डाला, एक लाख लीटर और जोड़ दिया, कंप्लीट हुआ, इतना आउटपुट में बन गया, इतना तुम्हारा नॉर्मल लॉस में चला गया, इतना एबनॉर्मल, तो बाकी जो बच गया वो 9000 तुम्हारा क्लोजिंग डब्ल्यूआईपी है। फिर ये परसेंटेज तो तुम लगा ही सकते हो। तो जो भी इस क्वेश्चन में खास बात थी वो ये वाली थी, 55% नॉर्मल लॉस वाली, बाकी सब कुछ फिर नॉर्मल है। फिर तो क्या पूरा क्वेश्चन लीटर में आ गया ना, जहां केजी और लीटर दोनों दिख रहे थे वहां मैं कंफ्यूज हो रहा था, फिर उसने केजी को लीटर में कन्वर्ट करवा दिया, बात खत्म, सारा का सारा लीटर में आ गया। चलो भाई, फिर आता है इंटर प्रोसेस प्रॉफिट। अब इंटर प्रोसेस प्रॉफिट क्या है सर, इसमें बच्चों को बड़ा दिक्कत होता है sir. So inter process profits एक यूनिक टॉपिक है इसी process costing के अंदर, जिसमें ये बोला जाता है सर कि अगर हमें हर एक प्रोसेस को rather than considering as a cost centre, अगर उसे एक प्रॉफिट सेंटर की तरह ट्रीट करें कि उन्हीं को जवाबदारी दें कि आप इस तरीके से अपनी प्रोसेसिंग कीजिए कम से कम कॉस्ट में कि आप प्रॉफिट में आ सकें, तो वो प्रॉफिट सेंटर की तरह ट्रीट होगा। तो ऐसे केस में फिर पहली प्रोसेस जब दूसरी प्रोसेस को अपना गुड्स भेजेगी तो उस कॉस्ट पे कुछ मार्कअप करेगी, कुछ प्रॉफिट जोड़ के फिर ट्रांसफर करेगी। तो जो ट्रांसफर प्राइस यहां पर आएगी ना, it is just like sale price.
तो जैसे मान लो दिया कि ट्वेंटी परसेंट ऑन कॉस्ट, जो भी कॉस्ट आ रहा है उस पर ट्वेंटी परसेंट जोड़ोगे तो ट्रांसफर प्राइस आएगा, लाइक दैट। अब इसमें बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं, तो इसके सीधे क्वेश्चन में आता हूं मैं, तो इसका क्वेश्चन हम लोग आराम से समझेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, तो आराम से आपको समझ में आ जाएगा। कुछ नियम आपको, नियम कानून इसमें दिमाग में रखने होते हैं बस, बाकी कुछ नहीं है। तो ए लिमिटेड इस प्रोडक्ट को प्रोड्यूस कर रही है जो कि दो प्रोसेस से पास होता है। The following data relate to the month of October. हमारे पास इतना ओपनिंग स्टॉक था, इतने रुपीस का ये करेंसी दी है ना, currency, direct material, direct wages, factory और क्लोजिंग स्टॉक। फिर कुछ और लिखा हुआ है, inter process profit included in the opening stock. इस पचहत्तर सौ रुपए के ओपनिंग स्टॉक में कुछ भी इंटर प्रोसेस प्रॉफिट नहीं है, लेकिन ये प्रोसेस टू के ओपनिंग स्टॉक में फिफ्टीन हंड्रेड का ओपनिंग प्रॉफिट है। मतलब देखो, ये सेकंड प्रोसेस का जो ओपनिंग है ना, उसमें फर्स्ट प्रोसेस से आया हुआ गुड्स भी जुड़ा हुआ होगा, उसी पर फर्दर प्रोसेसिंग हुई होगी, लेकिन क्योंकि वो अभी तक बन नहीं पाया और बिका नहीं है, तो प्रोसेस वन से ट्रांसफर करते समय जो उसमें प्रॉफिट जोड़ा गया था उसका हिस्सा फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज है। फिर वही जब तुम प्रोसेस टू से फिनिश गुड्स में भेजते हो तो फिनिश गुड्स में अगर कोई चीज अनसोल्ड रह जाती है तो उसमें प्रोसेस वन और प्रोसेस टू दोनों का प्रॉफिट जुड़ा हुआ है eight two five zero, like this. अब दिया हुआ अगला पॉइंट कि output of process one is transfer to process, ये देखो, सो वन फोर्थ ऑन सेल्स मतलब वन थर्ड ऑन कॉस्ट, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑन प्राइस, तो twenty thirty three point three three percent on cost. Output of process two is transferred twenty percent profit on transfer price, one five on sales मतलब one four on cost, twenty five percent on cost. फिर बोल रहा है जो भी स्टॉक इन प्रोसेस आएंगे, मतलब क्लोजिंग स्टॉक जो तुम्हारे पास बचेगा दोनों डब्ल्यू आई पी अकाउंट्स में, प्रोसेस वन में, प्रोसेस टू में या फिनिश गुड्स में, उसको तुम प्राइम कॉस्ट पे वैल्यू करोगे। इस लाइन का बहुत गहरा मतलब है और ये जब मैं क्वेश्चन कराऊंगा तभी समझा पाऊंगा, ऐसे ओरली नहीं समझा सकता। फिर चौथा है finished stock is valued at the price at which it is received from process two. पर जो फिनिश गुड्स अकाउंट का क्लोजिंग स्टॉक है ना, वो इस तरीके से तुम्हारा वैल्यू होगा, ये भी हम लोग आखिरी में समझेंगे। सेल्स भी दिया हुआ है। अब आपको बोल रहा है prepare the process cost accounts and finish goods account, लेकिन showing the profit element at each stage. चलिए इसको जब तक लिख के नहीं करेंगे तब तक तो क्या ही समझ में आएगा ये। <clears throat> इलस्ट्रेशन सिक्स, खास क्वेश्चन इंटर प्रोसेस प्रॉफिट वाला, ठीक है। इंटर प्रोसेस प्रॉफिट का फॉर्मेट पहले ध्यान से देखिए।
पर्टिकुलर्स, अमाउंट, जो भी अमाउंट है इसके अंदर कितना कॉस्ट है और कितना प्रॉफिट है उसका अलग से ब्रेकअप देना पड़ेगा। ठीक है, और उसके बाद फिर से पर्टिकुलर्स, क्रेडिट साइड, अमाउंट, उस अमाउंट में कितना कॉस्ट और कितना प्रॉफिट है अगेन सेपरेटली। अब देखिएगा ये है हमारा प्रोसेस वन अकाउंट ना, इसी तरीके से प्रोसेस टू अकाउंट भी बनेगा। पहले तुमको ना जो तुमको ऑलरेडी आता है बस उसमें ध्यान देना है। पहले तुम ये प्रॉफिट और कॉस्ट अलग अलग दिखाना इसको भूल जाओ, ये सेकंड स्टेज है। पहले नॉर्मली ये मानो कि अमाउंट कॉलम है, अमाउंट कॉलम है, बस जैसे तुम करते थे वैसे करो। तो हम सर ओपनिंग में ले लेंगे ओपनिंग को टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। अच्छा यूनिट का डेटा क्वेश्चन में दिया नहीं है इसलिए यूनिट कॉलम बनाने का कोई मतलब नहीं है। Seventy five hundred units, seventy five hundred rupees. उसके बाद जो भी कॉस्ट है उनको बुक कर देते हैं। कौन कौन सी कॉस्ट दी हुई है? Direct material, direct wages, factory overhead. कितनी कितनी कॉस्ट दी है भाई? पंद्रह हज़ार, ग्यारह दो सौ, दस पाँच सौ। ठीक है सर, ओके रिपोर्ट हो गया ये भी एकदम। पंद्रह हज़ार, ग्यारह दो सौ, दस पाँच सौ। फिर दिया क्लोजिंग स्टॉक थर्टी सेवन हंड्रेड, तो by balance closing stock thirty seven hundred. ठीक है सर, नो प्रॉब्लम। बस अब ये नॉर्मल क्वेश्चन है जिसमें हमको कॉस्ट दी हुई है, क्लोजिंग स्टॉक दिया हुआ है, तो यहाँ पर हम सीधे लिख देंगे बाय प्रोसेस टू बैलेंसिंग फिगर कितना आ रहा है, तो सेवेंटी फाइव हंड्रेड, पंद्रह हज़ार, ग्यारह दो सौ, दस पाँच सौ, फोर्टी फोर थाउजेंड टू हंड्रेड। तो इसको भी अगर फोर्टी फोर थाउजेंड टू हंड्रेड के बराबर बनाना है तो इसमें से माइनस करना पड़ेगा थर्टी सेवन हंड्रेड, मतलब फोर्टी थाउजेंड फोर। अब ऐसा तुम तब करते, ऐसा तुम तब करते जब एक नॉर्मल क्वेश्चन होता जिसमें प्रॉफिट नहीं जोड़ना होता, लेकिन यहां क्या बोल दिया, यहां तो बोल रहा है तुमको प्रॉफिट जोड़ना है। कितना प्रॉफिट जोड़ना है? यहां तुमको बोला है इंटर प्रोसेस प्रॉफिट है 25% ऑन प्राइस, तो वन फोर्थ ऑन सेल्स मतलब वन थर्ड ऑन कॉस्ट। इसका मतलब सर पहले मुझे यहां पर निकालना पड़ेगा transfer price, calculation of transfer price. तो मैंने बोला देखो भाई कॉस्ट ऑफ आउटपुट मेरा कितना आ रहा है 40,500 और प्रॉफिट कितना है, प्रॉफिट है वन थर्ड, वन थर्ड मतलब चालीस हजार पांच सौ का बटे तीन, थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो इसका मतलब ट्रांसफर प्राइस कितना हो जाएगा 54,000। अब तुम जो 4500 लिख रहे थे वो गलत है, वो तो जब क्वेश्चन विदाउट प्रॉफिट वाला होता तब यूज करते। तो अब तुम क्या करोगे, अब तुम 4500 लिखने की जगह उसकी प्राइस लिखोगे 54,000। सर फिर तो क्रेडिट साइड बड़ा हो जाएगा, कोई बात नहीं, बड़ा होने दो, हमको तो करना ही है उसको बड़ा भाई। फिर अगर ये फिफ्टी सेवन सेवन हंड्रेड हो गया तो इसको बैलेंस करने के लिए यहां आएगा तुम्हारा प्रॉफिट, और ये जो प्रॉफिट आएगा इसी को बोलते हैं इंटर प्रोसेस प्रॉफिट, 13,500। अरे सर ये तो इससे मैच हो रहा है, करेगा ही ना मैच भाई, उतने ही का तो तुमने बढ़ा दिया है वैल्यू। ठीक है, ये हो गया हमारा प्रोसेस वन अकाउंट बिना किसी प्रॉब्लम के नॉर्मल तरीके से, जिसमें अभी मैंने दो कॉलम बनाने बाकी छोड़ दिए भाई, जानबूझ के बाकी छोड़ दिए, उसको लोड मत लो। पहले तुम ये समझो कि ओरिजिनल वे में कैसे करना है। ये ओरिजिनल वे हुआ, ठीक है सर, ओरिजिनल वे, जिसमें अभी सिर्फ हमने हमारे अमाउंट कॉलम पर फोकस किया है और कॉस्ट को मार्कअप करके प्राइस पे दिखा दिया, इस वजह से यहाँ प्रॉफिट आ गया है। अब सुनिएगा मेरी बात नेक्स्ट। सर ये तो पूरी तरह कॉस्ट है सारी की सारी, ये सब कॉस्ट, और ये 13,500 ये तो प्रॉफिट है, इसको प्रॉफिट कॉलम में दिखा। अब मैं ये बोल सकता हूं कि ये जो 54,000 रुपीस का मैं गुड्स प्रोसेस टू को भेजूंगा, प्रोसेस टू तो उस पूरे 54,000 को अपनी कॉस्ट मान लेगा, लेकिन मुझे पता है कि उस 54,000 के अंदर कंपनी का कितना कॉस्ट लग चुका है अब तक, उसमें अब तक लग चुका है 40,500। रिमेनिंग जो उसके अंदर जुड़ा हुआ है ना भाई, रिमेनिंग क्या तेरह हजार पाँच सौ, वो उसमें प्रॉफिट जुड़ा हुआ है। और ये जो क्लोजिंग स्टॉक है तुम्हारा, ये भी पूरी तरह कॉस्ट है। तो अब देखो एक बार, क्या कॉस्ट का कॉलम और कॉस्ट प्रॉफिट का कॉलम मैच कर रहा है? Seventy five hundred, fifteen thousand, eleven two hundred, ten thousand five hundred, ये आ रहा है फोर्टी फोर टू हंड्रेड, ये भी आ रहा है फोर्टी फोर टू हंड्रेड, ये थर्टीन फाइव हंड्रेड और ये भी है थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट फिगर है जो यहां पर लिखा हुआ है, क्यों? क्योंकि ये फिगर ना तुम्हारे अगले अकाउंट में ट्रांसफर होने वाला है। अब बनाते हैं प्रोसेस टू अकाउंट, particulars, units तो यहां पर आएगी नहीं, तो अमाउंट रहेगा, कॉस्ट रहेगा और प्रॉफिट रहेगा। फिर से आएगा पर्टिकुलर्स, कॉस्ट एंड प्रॉफिट। ठीक है दोस्त, अब देखो फिर से नॉर्मली सॉल्व करते हैं सिर्फ अमाउंट वाले कॉलम को। तो यहां सबसे पहले मैं कर दूंगा टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। तो मेरे पास सेकंड प्रोसेस में ओपनिंग बैलेंस कितना है दोस्त? नाइन थाउजेंड रुपीज का। सर ये नहीं नहीं अभी मत भरो उसको, अभी नॉर्मल करो ना question. To process one, process one से जो आपको चीज मिली वो फिफ्टी फोर थाउजेंड रुपीज की, आपको बस उतना पता है, आपको उसकी इन्वेस्टिगेशन नहीं करनी कि उसके अंदर क्या क्या छुपा हुआ है। उसके बाद next one is material wages, सब लगा हुआ, to direct material wages, factory overhead, fifteen seven fifty, eleven two fifty, 4500, और फिर यहाँ इस तरफ मैं क्लोजिंग स्टॉक भी लिख देता हूँ, बाय बैलेंस, वो भी 4500 लिखा हुआ है, देखो लिखा है ना 4500 क्लोजिंग स्टॉक। हाँ सर। अब अगर मैं तुमसे ये पूछूं कि what is cost of output, जो सेकंड प्रोसेस में आउटपुट निकलेगा उसकी कॉस्ट क्या है, तो मैं नेट कॉस्ट बताऊंगा भाई कि नाइन थाउजेंड रुपीज़ का ओपनिंग में था, फिफ्टी फोर थाउजेंड इस बार इनपुट आया, फिफ्टीन सेवन फिफ्टी का मटेरियल लग गया, ग्यारह दो पचास का वेजेस, फोर्टी फाइव हंड्रेड का ये ninety four five hundred minus four five hundred, ninety four five hundred minus forty five hundred. तो अगर प्रोसेस प्रॉफिट वाला चीज़ नहीं होता तो हम सीधे ये नाइन्टी थाउजेंड को ही वहाँ लिख देते, लेकिन अभी तो हमको उसकी प्राइस निकालनी है, तो यहाँ पर हमको जोड़ना पड़ेगा कि उसमें कितना प्रॉफिट लगा है। तो सेकंड प्रोसेस को लेके प्रॉफिट का परसेंटेज बताया है आपको ट्वेंटी परसेंट ऑन सेल्स, मतलब twenty five percent on cost, one fourth on cost, which means ninety thousand upon four मतलब ट्वेंटी टू फाइव हंड्रेड। तो इनवॉइस प्राइस या ट्रांसफर प्राइस हो गया तुम्हारा one one two five double zero, इसको मैं बोलूँगा ट्रांसफर प्राइस, और इसी को वहाँ लेके जाऊँगा one one two five double zero, और यहाँ लिख दूंगा by F G stock account, ये हो गया वन वन टू फाइव जीरो। इससे अब यहाँ पर मेरे पास प्रॉफिट जनरेट हो जाएगा कितने का, बाईस हजार पाँच सौ रुपये का, और इसके साथ हमारा ये वाला खाता क्लोज हो जाएगा। अमाउंट कॉलम एक लाख सत्रह हजार, और इसको भी एक बार टैली कर लो, एक लाख सत्रह आना चाहिए। ठीक है सर, डन। अभी मैंने क्या बोला, जितना मैंने येलो से सॉल्व किया है ये तो हमको ऑलरेडी बनता है सर, है ना, ये तो हमको ऑलरेडी बनता है, इसलिए इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब हम लोग कॉस्ट और प्रॉफिट वाली चीज अलग अलग करते हैं। सबसे पहले जो चीज पीछे से लेके आए थे हम, कि ये फिफ्टी फोर थाउजेंड प्रोसेस टू को तो ऐसा लग रहा है कि ये तो मेरी पूरी कॉस्ट है, लेकिन कंपनी को ये बात पता है कि इस फिफ्टी फोर थाउजेंड की कॉस्ट में पिछले प्रोसेस का भी कुछ प्रॉफिट जुड़ा हुआ है। कितना, तेरह हजार पांच सौ।
हाँ, ये बाकी की चीजें तो एक्चुअली कॉस्ट हैं, इसमें तो कोई प्रॉफिट नहीं जुड़ा हुआ है क्योंकि ये तो कोर वाली कॉस्ट है, इसमें ये कोई कहीं और से आ तो नहीं रही है जिसमें प्रॉफिट जुड़ के आ रहा हो। और ये पूरी तरह प्रॉफिट है जो इसी इसी प्रोसेस अकाउंट में हमने जोड़ा है। लेकिन ये जो ओपनिंग है, ओपनिंग ओपनिंग का मतलब क्या होता है? ओपनिंग का मतलब ये नौ हजार रुपए उस चीज की कॉस्ट है जो अभी पूरा कंप्लीट हुआ नहीं है। तो जो चीज पूरा कंप्लीट नहीं हुआ उसमें भी पिछले साल जो ट्रांसफर किया गया होगा प्रोसेस वन से, उसका कुछ प्रॉफिट जुड़ा हुआ होगा। वही क्वेश्चन में दिया हुआ है तुमको कि प्रोसेस टू के ओपनिंग स्टॉक नाइन थाउजेंड में पंद्रह सौ रुपए का प्रॉफिट जुड़ा हुआ है प्रोसेस वन वाला। अच्छा, तो मतलब कोर कोर कॉस्ट अगर इसकी देखी जाए तो वो कितनी है? सेवेंटी फाइव हंड्रेड। देखो ये अभी प्रोसेस टू में तो अधूरा है, ये काम प्रोसेस टू में अधूरा है, इसलिए प्रोसेस टू का प्रॉफिट तो उसमें जुड़ा नहीं है, लेकिन प्रोसेस वन से जो सामान आया था उसी पर तो तुम फर्दर काम कर रहे हो, तो प्रोसेस वन का कुछ तो प्रॉफिट जुड़ा हुआ होगा उसमें, जुड़ा हुआ है सर, ठीक है। अब अब अगर मैं मेरे क्लोजिंग स्टॉक में कॉस्ट और प्रॉफिट अलग अलग निकाल पाता हूं ना, तो अपने आप बैलेंसिंग फिगर से मुझे इसका कॉस्ट और प्रॉफिट पता चल जाएगा, क्योंकि मेरा डेबिट साइड पूरा कंप्लीट हो गया है, क्रेडिट साइड में दो ही आइटम है। अगर क्लोजिंग स्टॉक का मेरे को कॉस्ट और प्रॉफिट का स्प्लिट पता चल गया तो अपने आप मेरे को फिनिश गुड्स का कितना कॉस्ट है कितना प्रॉफिट ये पता चल जाएगा। अब उसके लिए क्वेश्चन की ये वाली लाइन पढ़ते हैं। स्टॉक इन प्रोसेस मतलब closing stock in process is valued at prime cost. वो प्राइम कॉस्ट पर वैल्यू करनी है। प्राइम कॉस्ट पर मतलब, चलो देखते हैं प्राइम कॉस्ट पर मतलब क्या। प्राइम कॉस्ट मतलब होता है direct material, direct wages, factory overhead. तो अगर मैं इस वाले केस में देखूं तो सिर्फ ओवरहेड्स को अगर मैं छोड़ दूं और अगर यहां तक का फिगर लूं, ये पूरा फिगर लूं, तो अब मैं तुमको बोलता हूं कि प्रोसेस टू की जो प्राइम कॉस्ट है, प्रोसेस टू की prime cost, prime cost of process two वो है कितनी टोटल? टोटल कर दो, येलो वाले पोर्शन का टोटल कर दो, तो येलो वाले पोर्शन का टोटल हो जाएगा nine thousand fifty, four thousand, fifteen thousand, seven fifty, eleven two fifty, four, और फोर्टी फाइव हंड्रेड मत लेना, अरे सॉरी मैंने गलती से टिक कर दिया, ये तो नहीं लेना था, यहां तक लेना था, ओवरहेड्स नहीं लेते ना उसमें प्राइम कॉस्ट में। Nine thousand, fifty, four thousand, fifteen, seven fifty, eleven two fifty, which is ninety thousand rupees.
And what is the inter process profit included in it? उस नब्बे हजार की प्राइम कॉस्ट में कितना प्रॉफिट जुड़ा हुआ है? मैं बोलूंगा तेरह पांच सौ प्लस पंद्रह सौ, फिफ्टीन थाउजेंड। तो जब प्राइम कॉस्ट के अंदर पंद्रह हजार रुपए का ऑलरेडी प्रॉफिट जुड़ा हुआ है और इसी बेसिस पे तुमको ये क्लोजिंग स्टॉक निकालना है, तो बताइए what is the profit portion in closing stock. तो profit portion of closing stock will be like this. अब तुम ये बोल दोगे अच्छा अगर पंद्रह हजार रुपए का प्रॉफिट जुड़ा है जब नब्बे हजार की टोटल कॉस्ट है, तो अगर यहां प्रोसेस टू की फोर्टी फाइव हंड्रेड की कॉस्ट आ रही है तो उसमें कितना प्रॉफिट मान लूंगा मैं प्रो रेटा। अच्छा प्रो रेटा करना है, यस सेवन फिफ्टी। और यही उस लाइन का मतलब है, ये वाली जो लाइन है ना, stock in process is valued at prime cost, कि जैसे प्राइम कॉस्ट के अंदर जितना परसेंट प्रॉफिट है उतना ही तुमको इसमें भी डालना है सेवन फिफ्टी। तो ये व्हाइट कलर से मैं अब सेवन फिफ्टी लिख दूंगा इसको, three seven five zero, three seven five zero. बढ़िया सर, नो प्रॉब्लम, ठीक है। अब एक बार ये निकल गया, बस बैलेंसिंग फिगर्स निकाल देते हैं। Seventy nine five hundred, seventy nine five hundred minus three seven five zero, मतलब seven five seven five zero. What about profits? So profits are fifteen thousand plus twenty two five hundred is thirty seven five hundred, thirty seven five hundred. तो सेवन फिफ्टी तो क्लोजिंग स्टॉक में रह गया, बाकी पूरा प्रॉफिट उस चीज में ट्रांसफर हो गया जो एफजी में जा रहा है, थ्री सिक्स सेवन फिफ्टी। यही था तुम्हारा मेन केस इस चीज का, प्रोसेस वन और प्रोसेस टू का, ठीक है, इंटर प्रोसेस प्रॉफिट। तो इसके साथ ये हम लोगों ने आप देखो इंटर प्रोसेस प्रॉफिट का पार्ट कर लिया, ये देख सकते हो आप thirty six seven fifty, seven five seven five zero, seven fifty, one one two five double zero. तो क्या स्टेजेस मैंने समझाई, पहले आप अमाउंट वाला कॉलम कंप्लीट करो, ये टोटल वाला कॉलम, फिर बाद में कॉस्ट ऑफ प्रॉफिट निकालने का सिचुएशन देखो, फिर ऐसे फिनिश्ड गुड स्टॉक बन जाएगा। फिनिश्ड गुड स्टॉक अकाउंट में भी तुमको देखो क्या डेटा दिया हुआ है उसके लिए, उसके लिए तुमको डेटा दिया है कि बाईस हज़ार पाँच सौ का ओपनिंग है जिसमें इतने रुपए का इंटर प्रोसेस प्रॉफिट है। तुमने बाईस हज़ार पाँच सौ का ओपनिंग ले लिया और यहाँ से कितना ट्रांसफर हुआ one one two five double zero पहले वो ले लिया, उसके बाद क्लोजिंग स्टॉक भी तुमको दिया हुआ है ग्यारह हज़ार दो सौ पचास का, वो ले लिया तुमने, जो रिमेनिंग बच गया उसमें तुमने ये प्रॉफिट परसेंटेज लगा दिया जो भी दिया हुआ होगा।
कहीं दिया प्रॉफिट, अच्छा सेल्स दे दिया, सीधे सीधे सेल्स ले ली तुमने 140,000 की सेल्स, तो अपने आप तुमको पता चल गया कि भाई तुम्हारा प्रॉफिट कितना आ रहा है, 16,250। अब उसके अंदर कैसे स्प्लिट किया तुमने, ओपनिंग स्टॉक का तो क्वेश्चन में दिया था कि 8,240 का प्रॉफिट डला हुआ है, और प्रोसेस टू में कितना प्रॉफिट ऐड होके आ रहा है वो प्रोसेस टू अकाउंट से पता था। क्लोजिंग स्टॉक को कैसे वैल्यू करना है ये क्वेश्चन ने बताया था कि फिनिश्ड स्टॉक का क्लोजिंग वैल्यू आपको इस बेसिस पे करना है। इस बेसिस पे मतलब अगर 1,12,500 में इतने रुपए का प्रॉफिट है तो फिर 1,250 में कितने रुपए का प्रॉफिट होगा, प्रो रेटा, प्राइम कॉस्ट नहीं, the cost at which the the transfer price पर जितना परसेंटेज प्रॉफिट जुड़ा हुआ है ना, प्रोसेस टू से फिनिश गुड्स में जिस रेशियो में प्रॉफिट जुड़ा हुआ है उसी रेशियो में, तो अगर ग्यारह हजार दो सौ, एक लाख बारह हजार पाँच सौ में three six seven five zero है तो ग्यारह हजार दो सौ पचास में थ्री सिक्स सेवन फाइव हो जाएगा। इस तरीके से तुम्हारा पूरा कैलकुलेशन ये भी हो जाएगा। तो इसके साथ हमारा सर process costing का चैप्टर पूरी तरह खत्म होता है। जिस तरीके से हम यूट्यूब पे फ्री क्लासेस आपके लिए कंडक्ट करते हैं, Unacademy के Special Class में जाकर भी आप एक बार platform को एक्सपीरियंस कर सकते हो। वहाँ पर भी बहुत सारी free classes back to back basis पे होती रहती हैं। So download Unacademy app and go and have some idea of the platform. और अगर आपको फिर लगता है कि हमारी टीचिंग क्वालिटी आपको अच्छी लगी, platform आपको अच्छा लगा and you want to study in a proper detailed manner in the regular batches and the fast track batches, जैसा कि अभी रामबाण फास्ट ट्रैक बैच भी आ रहा है, ठीक है, फ्रॉम थर्ड ऑफ अगस्त। तो ऐसे केस में आप Unacademy वेबसाइट पर जाइए, यहाँ पर आप सी एग्जामिनेशन को सिलेक्ट करके यहाँ पर चले जाइए ca intermediate में, ये आपके सामने आएगा। गेट Subscription में जाइए, प्लस आइकॉनिक लाइट तीन ऑप्शन है। Subscription मॉडल पूरा प्लस में आता है, नेटफ्लिक्स ऑफ एजुकेशन आइकॉनिक में भी आता है along with these extra features. Prices देखोगे तो ये प्लस के प्राइजेस हैं सारे, six month, three month, twelve months, eighteen months, twenty four months. जैसे अगर मैं ट्वेल्व मंथ्स का देखूँ तो twenty seven thousand five hundred. जैसे ही यहाँ पर तुम रेफरल कोड में कोड डालोगे तो वो हो जाएगा देखो कितने का, ट्वेंटी टू थाउजेंड का। तो ट्वेंटी परसेंट ऑफ चल रहा है अभी ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई तक। वही आइकॉनिक के प्राइस देखो फोर्टी थ्री एट हंड्रेड अगर तुम ट्वेल्व मंथ्स का लेते हो, क्योंकि उसमें एक्स्ट्रा benefits हैं। CAPRANAV कोड लगाओगे वहां भी ट्वेंटी परसेंट ऑफ हो जाएगा, लाइक दिस। तो ये कोड आप यूज कर सकते हो to get the subscription. Thank you so much everyone, don't forget to subscribe and bell icon press कर देना। Amazing content is line up for you guys and you can absolutely get benefit from this. जो भी मैं यहाँ पर वन शॉट में सेशंस लेता हूँ उसको देखकर आप अपनी सेल्फ स्टडी को और तगड़ा कर सकते हो। कोई भी टॉपिक शुरू करने से पहले एक बार वन शॉट देख लो, ताकि फटाफट फिर आपको जो है कंप्लीटली एकदम बढ़िया तरीके से रिवीजन स्पीड में हो जाए। ठीक है, चलो bye bye, take care, very good day guys and.